Hello and welcome back to Competition Community. आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Competition Community के यूट्यूब चैनल में। आप लोग देख रहे हैं SSC, CGL एंड CHSL का यूट्यूब कोर्स, जिसमें आज हम mensuration 3D डिस्कस करेंगे। mensuration का Part 2 वीडियो है। पार्ट 1 वीडियो में हमने 2D डिस्कशन किया था और हमेशा की तरह मैं कुछ क्वेश्चंस लूंगा पिछले वाले वीडियो का ही, और उसके बाद फिर मैं आऊंगा आज के टॉपिक में जिसमें हम 3 डायमेंशन फिगर्स को डिस्कस करेंगे। ठीक है, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि बेस्ट क्वालिटी कंटेंट के साथ आपको पूरा free of cost SSC, CGL and CHSL का कोर्स कंप्लीट कराया जा रहा है, जिसमें कि SSC का cgl का जो एग्जाम है जो अभी रिसेंट में आपका होना है अप्रैल में ही, बहुत कम समय बचा है। आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे होंगे, लेकिन जो CHSL एस्पायरेंट्स है आपके पास अभी भी एक महीने से ज्यादा समय, ऑलमोस्ट 2 मंथ्स का समय है। ठीक है, 2 मंथ से थोड़ा सा कम समय है। मई 24 तारीख से आपका एग्जाम चालू होना है, तो काफी समय है सेल्फ स्टडी के लिए, पूरे कोर्स को एक बार फिर से देखने के लिए, रिवीजन करने के लिए, और साथ में जो प्रैक्टिस सेशन हम आपको प्रोवाइड करेंगे अप्रैल में, उसके लिए भी आपके पास काफी समय है सारी चीजें कवर करने के लिए। तो बढ़िया से प्रिपरेशन करिए और आशा करता हूं आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे होंगे। ठीक है, देखिए 3D mensuration में आने के पहले 2D के थोड़े एक दो सवाल मैं ले लेता हूं, और जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हैं सर्कल्स के ऊपर आधारित ये प्रश्न है। ठीक है, इस सवाल को मैं आपको एक शॉर्ट ट्रिक के जरिए समझाऊंगा और बहुत ही महत्वपूर्ण शॉर्ट ट्रिक है। पहले आप समझ लीजिए यहां पर क्या दिया है। एडजॉइनिंग फिगर में A O B C, A O B C यहां आपको दिखाई दे रहा होगा, ये ए है, ओ है, बी सी ए, ये क्वाड्रेंट है। क्वाड्रेंट का मतलब क्या होता है कि एक पूरे के पूरे सर्कल का एक चौथाई भाग, एक चौथाई मतलब यहां 90 डिग्री बनता है, तो हम कहते हैं कि ये वाला जो हिस्सा है ये एक क्वाड्रेंट है। तो ये क्वाड्रेंट आपको दिया हुआ है। ठीक है, और बोला गया है यहां पर इसकी रेडियस जो है वो 14 सेंटीमीटर है, आपको निकालना है ओडी, ओडी का वैल्यू, अच्छा ओडी का वैल्यू भी दिया 3 सेंटीमीटर, तो कैलकुलेट द शेडेड रीजन का एरिया, तो ये वाला एरिया आपको निकालने को बोला गया। देखिए भाई, यहां पर अगर हम इसको सॉल्व करें, ठीक है, तो यहां पर आपको मैं एक शॉर्ट ट्रिक बताता हूं कि सर्कल के प्रश्नों को कैसे हमें हैंडल करना है, फटाफट कैलकुलेशन कैसे करना है, इसके बारे में थोड़ा सा हम डिस्कशन कर लेते हैं। पिछले क्लास में मैंने आपको बताया था सर्कल का जो एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, जिसको pi D square by 4 लिख सकते हैं। सरकमफ्रेंस होता है 2 पाई आर, जिसको हम पाई डी लिख सकते हैं। इतना मैंने आपको बताया था। लेकिन कुछ चीजों को आप नोट डाउन करिए कि अगर रेडियस 7 के मल्टीपल में चलने लगे, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं रेडियस को 7 ले लूं, 7 लेने से फायदा ये होता है पाई आर स्क्वायर को आप खोलेंगे twenty two by seven into seven into seven आएगा, तो 7 7 कट गया तो 154 आता है एरिया। यानी रेडियस 7 है तो एरिया 154 आएगा। रेडियस यदि 7 है तो सर्कमफ्रेंस 2 into twenty two by seven two pi R होता है, मल्टीप्लाइड बाय 7 करोगे तो 44 आपका सरकमफ्रेंस आ जाएगा। ठीक, तो अगर सपोज करिए कि रेडियस को हमने कितना माना है, रेडियस को हमने मान लिया सेवन के, रेडियस को हमने मान लिया सेवन के। सेवन के मानने पर क्या होगा कि आप यहाँ पर के स्क्वायर बन जाएगा, ये सेवन के सेवन के बनेगा, मतलब वन फिफ्टी फोर के स्क्वायर आ जाएगा। उसी प्रकार ये सात के बन जाएगा, सात के मतलब फोर्टी फोर के बन गया आपका जो सरकमफ्रेंस है। तो अगर सपोज करिए यहाँ पर रेडियस को मैंने चौदह लिया, चौदह लेने का मतलब क्या है, फोर्टीन लेने का मतलब यह है कि ये सेवन इंटू टू है, मतलब के का काम यहाँ टू कर रहा है। सेवन के मल्टीपल्स में हम डिस्कशन करेंगे तो सेवन के मल्टीपल्स में जब कोई वैल्यू चलने लगे, जैसे रेडियस फोर्टीन है तो सेवन इंटू टू मतलब के का वैल्यू अब टू हो गया, तो डायरेक्टली आप एरिया लिख लेना वन फिफ्टी फोर इंटू फोर जो कि टू का स्क्वायर है, छह सौ सोलह। इसी प्रकार अगर यहां पर वैल्यू 44 था, इसका के का वैल्यू 2 है तो 44 इंटू टू यानी 88 इसका सरकमफ्रेंस हो जाएगा। अगर सपोज करिए रेडियस 3.5 है तो 3.5 सात का आधा होता है, सात का आधा करने का मतलब यहां पर 154 का वन फोर्थ हो जाएगा, आधे का स्क्वायर, और यहाँ पे 44 का आधा हो जाएगा यानी 22 इसका सरकमफ्रेंस हो जाएगा। तो इस चीज का हमें यूज करना आना चाहिए, इससे आपका जो कैलकुलेशन है बहुत जल्दी हो जाता है। तो देखिए इस सवाल में अगर आपको बोला गया कि रेडियस जो है वो कितना है, 14 है, तो 14 बराबर क्या होता है, सेवन इंटू टू होता है, मतलब ये सेवन के में के जो है वो टू है। तो अगर मैं एरिया पूरे सर्कल का निकालूं, पूरे सर्कल का एरिया आप जानते हैं one fifty four into two का स्क्वायर होगा, बट ये एक क्वाड्रेंट है ए ओ बी सी ए की हम बात कर रहे हैं जो कि क्वाड्रेंट है। तो ए ओ बी सी ए क्योंकि ये क्वाड्रेंट है तो पूरे के पूरे सर्कल का एक चौथाई एरिया होगा, और ये चार और ये चार कट गया, मतलब 154 इसका एरिया, मतलब यहां से ए ओ बी सी ए का एरिया 154 है। लेकिन हमें तो शेडेड रीजन निकालना है, मतलब ये वाला एरिया, तो शेडेड रीजन कैसे निकालेंगे, उसके लिए आपको ए ओ डी का एरिया माइनस करना होगा। ए ओ डी का एरिया मतलब ये ए ओ जो है ये सात है, ओ डी जो है, ओ डी का वैल्यू यहां पर तीन है, अच्छा ए ओ का वैल्यू चौदह है, सॉरी ये फोर्टीन है, फोर्टीन इसका रेडियस है ना, तो फोर्टीन है और ये सेवन है। तो ए ओ डी का एरिया जो है, क्वाड्रेंट कह दिया तो क्वाड्रेंट मतलब ये नब्बे डिग्री होगा, तो half into fourteen multiplied by seven three करने पर यहां पर इसका एरिया निकल जाएगा जो कि आएगा ट्वेंटी वन। अब आपको शेडेड रीजन निकालना था तो शेडेड रीजन क्या होगा, शेडेड एरिया हो जाएगा इन दोनों का सब्ट्रैक्ट करने पर जो वैल्यू आ रहा है तीन, यहां पर भी तीन और वन, वन थर्टी थ्री जो है शेडेड रीजन का एरिया हो जाएगा, दोनों को माइनस करने पर जो वैल्यू आ रहा है। क्लियर, यहां तक बात समझ में आ गई? आशा करता हूं इस सवाल आपको अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक फिगर जो हमारा बचा हुआ था वो था ऑक्टागन, यानी कि अष्टभुज। इसके बारे में थोड़ा सा हम डिस्कशन कर लेते हैं। ऑक्टागन के बारे में मैंने आपको बताया है, इसके आठ फेसेस होते हैं, तो ऑक्टागन कुछ इस तरीके से दिखता है, ठीक है, A B C D E F G H, तो यहां पर आठ बिंदुएं हैं, आठ साइड्स हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ऑक्टागन दिखता है। इसके एरिया के ऊपर प्रश्न आ सकता है एग्जाम में, तो चलिए आइए समझते हैं। तो देखिए ये ऑक्टागन यहाँ पर आपके यहाँ पर फिगर यहाँ पर बना हुआ है। इसका जो एरिया होता है तो two into root two plus one A square, two root two plus two into root two plus one into A square होता है, जिसमें ए इसका साइड है। कैसे आया आप लोग सोच रहे होंगे, तो बहुत सिंपल है। देखिए अगर ये ए है, रेगुलर ऑक्टागन की हम बात करेंगे तो सारे साइड्स ए होने चाहिए, ये भी ए, ये भी ए, ये भी ए, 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 सारे ए होंगे, ठीक है। अब ये इसका हाइपोटेन्यूज है, ये क्या है, इसका हाइपोटेन्यूज है। अगर ये हाइपोटेन्यूज है मतलब ये जो छोटू सा एरिया निकला ये ए बाय रूट टू होगा, ये, ये जो लेंथ निकला, उसी प्रकार ये भी ए बाय रूट टू का, मतलब इस छोटे से ट्रायंगल के एरिया की मैं बात करूं तो half into base into altitude के हिसाब से हाफ इंटू ए स्क्वायर का आ, आ, आधा हो जाएगा, क्योंकि ये भी ए बाय रूट टू, ये भी ए बाय रूट टू, मतलब ए स्क्वायर बाय फोर जो है इसका एरिया होगा, ए स्क्वायर बाय फोर जो है इसका एरिया। और क्योंकि ऐसे चार ट्रायंगल है तो ये जो बीपीसी है इसका A square by two area था, ए स्क्वायर बाय फोर एरिया था, sorry A square by four multiplied by four करोगे तो इसका एरिया प्लस इसका एरिया प्लस इसका एरिया प्लस इसका एरिया जो है ये चार, मतलब कि ए स्क्वायर बन जाएगा। हम ऑक्टागन के एरिया की बात कर रहे हैं तो पूरे के पूरे इस बड़े स्क्वायर का एरिया माइनस इस चारों स्क्वायर के एरिया को माइनस कर लें तो ऑक्टागन का एरिया आ जाएगा। इसके तहत आप प्रूव कर सकते हैं, क्योंकि ये एक स्क्वायर है, ये पूरा का पूरा एक स्क्वायर है, इसका एरिया आप जानते हैं, क्योंकि अगर ये ए है, ये ए बाय रूट टू है, तो पूरा का पूरा साइड हो जाएगा A by root two plus A plus A by root two, मतलब A into root two plus one हो जाएगा। A into root two plus one का होल स्क्वायर, यहाँ पर पी क्यू आर एस जो बड़ा सा यहाँ पर स्क्वायर बना हुआ है इसका एरिया दे देगा, और इसमें से इस छोटे छोटे एरिया को माइनस किया तो ए स्क्वायर माइनस हो गया, इसको खोलने पर जो वैल्यू आ रहा है two into root two plus one into A square, ये इसका एरिया होता है। पेरीमीटर की बात करें तो आठ साइड से तो आठ ए इसका पेरीमीटर हो जाएगा, ठीक है, पेरीमीटर की कोई दिक्कत नहीं है। बात समझ में आ गया? मतलब ऑक्टागन, रेगुलर ऑक्टागन का आपको साइड दे दिया जाए तो आप फटाफट उसका एरिया निकालना जानते हैं two into root two plus one into A square से। इस फॉर्मूले को यूज करने से आप पीछे मत हटिएगा। चलिए, जैसे पहला प्रश्न दिया हुआ है, side of a regular octagon दिया है चार सेंटीमीटर, फाइंड इट्स एरिया। तो एरिया जो है अभी अभी हमने देखा फॉर्मूला एरिया का क्या होता है, area two into root two plus one का ए स्क्वायर, मतलब चार का स्क्वायर, चार का स्क्वायर सोलह होता है, सोलह इंटू दो हो गया बत्तीस, तो बत्तीस को अंदर लेकर जाओगे तो thirty two root two plus thirty two इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो बी जो है सवाल का सही उत्तर है। यहां तक क्लियर हो गई बातें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहां पर दिया हुआ है radius of a circle is five centimetre, find the area of the regular octagon inscribed inside the circle. तो एक सर्कल है भाई, इस सर्कल में एक रेगुलर ऑक्टागन फंसा हुआ है इस तरीके से, तीन चार पांच छह सात और ये आठ, ये क्या है, रेगुलर ऑक्टागन है। तो A B C D E F G और एच, ये रेगुलर ऑक्टागन। बहुत सिंपल तरीके से मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। यहां से आपको रेगुलर ऑक्टागन का एरिया निकालने को बोला गया। इस सर्कल के अंदर इंस्क्राइब्ड है, मतलब सर्कल का रेडियस जो है वो फाइव सेंटीमीटर है। तो जब फाइव सेंटीमीटर दे दिया जाए तो मैं यहां से अगर ओ, ओ मान लूं इस सेंटर को, तो ओ ए जितना लेंथ होगा उतना ओ बी का होगा, उतना ओ सी का होगा, उतना ओ डी का होगा, उतना ही ओ ई, उतना ही ओ एफ, उतना ही ओ जी, उतना ही ओ एच। अब यहां से आप देख पा रहे होंगे एक दो तीन चार पांच छह सात आठ ट्रायंगल बन गए, आठ ट्रायंगल बन गए। आठों ट्रायंगल में अगर मैं देखूं तो ये वाला जो एंगल है सारे के सारे इक्वल होंगे, ठीक है, क्योंकि देखिए ये सारे रेडियस हैं, और ये रेगुलर ऑक्टागन होने की वजह से जितना ए बी का लेंथ उतना बी सी का लेंथ, उतना सी डी का लेंथ, उतना ई डी का लेंथ, मतलब सारे ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट हो गए। तो ये वाला एंगल जो है सब में इक्वल होगा, मतलब एक एक एंगल जो बना वो कितना का बनेगा, 360 डिग्री डिवाइडेड बाय 8 का बनेगा, और ये हो जाएगा 45 डिग्री का, 45 डिग्री। मतलब अगर मैं यहां से ट्रायंगल ओ ए बी की बात करूं, ठीक है, ओ ए बी की बात करूं, इस ट्रायंगल ओ ए बी का एरिया होता है half into radius into radius, मतलब ओ ए इंटू ओ बी, जो कि हो जाएगा 5 का स्क्वायर 25 इंटू बीच का इंक्लूडेड एंगल का साइन, मतलब साइन 45 डिग्री, दो की कितना हो जाएगा 25 इंटू टू रूट टू, बराबर। ये एक यहां पर जो एरिया है इसका एरिया है, इसका एरिया कितना है 25 डिवाइडेड बाय टू रूट टू, बराबर। तो पूरे के पूरे ऑक्टागन की मैं बात करूं, ऑक्टागन की मैं बात करूं तो इसका एरिया हो जाएगा 8 मल्टीप्लाइड बाय 25 डिवाइडेड बाय 2, क्योंकि ऐसे ही कितने ट्रायंगल है, आप कहेंगे ऐसे ही 8 ट्रायंगल है, तो 8 मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, एक एक ट्रायंगल का 8 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसको काटेंगे तो यहाँ टू रूट टू आ जाएगा, मतलब कितना, तो पचास रूट टू जो है इसका एरिया है पूरे के पूरे ऑक्टागन का एरिया। तो एक ही तरीका नहीं है, यहां पर चीजें रिलेट करके भी पढ़ने की कोशिश करिए। यहां कोई ऑक्टागन का फॉर्मूला यूज नहीं हुआ, बस ये समझना है कि हमने साइन रूल वाला वीडियो में हमने एरियाज भी डिस्कस किया था, जहां मैंने आपको बताया था कि एरिया जो होता है ट्रायंगल का वो होता है half into O A into O B into sine theta, जहां पर यहाँ थीटा 45 डिग्री है, तो इसका एरिया निकल लिया, और क्योंकि सारे ट्रायंगल सेम है तो मल्टीप्लाइड बाय 8 करेंगे तो पूरे ऑक्टागन का एरिया निकल के आ जाएगा। क्लियर? चलिए अब हम आते हैं mensuration 3D में। थ्री डी का मतलब तीन डायमेंशन। तो अभी तक जितने भी क्वेश्चंस हम देख रहे थे इसमें टू डायमेंशंस थे, दो डायमेंशंस पे आधारित थे, प्लेन फिगर्स थे। अब सॉलिड फिगर्स पे हम आएंगे जिसमें कि एक हाइट वाला फैक्टर आ जाता है, हाइट वाला फैक्टर। जैसे कि सपोज करिए आप किसी रूम पर अभी बैठे होंगे, जहां पर भी आप बैठ के पढ़ाई कर रहे हैं, तो उस रूम में जो फर्श है, ठीक है, जो उसका जमीन है, ये एक स्क्वायर हो सकता है या एक रेक्टेंगल हो सकता है, क्योंकि उसका एक लेंथ होता है, उसका ब्रेड्थ होता है। लेकिन जैसे ही इसको हमने हाइट दे दिया तो वो एक रूम बन गया, और इसी रूम को हम क्या कहेंगे, एक थ्री डी फिगर कहेंगे, जो कि हो जाएगा cuboid. ठीक है, एक कमरा जो होता है वो एक बक्से के जैसा होता है। तो हम स्टार्ट करेंगे यहां पर घनाभ और घन से, यानी cuboid और क्यूब से। तो जैसे मैंने आपको बताया, नॉर्मली आप अगर किसी रूम में बैठे होंगे तो उसका लेंथ ब्रेड्थ होगा, हाइट भी आपने इसमें जोड़ दिया तो ये बन गया cuboid. तो ये लेंथ है भाई, ये ब्रेड्थ है, और ये बन जाएगा हाइट एच। बात समझ में आ रही है? लेंथ, ब्रेड्थ और ये हाइट, यहां तक क्लियर। अब देखिए यहां से मैं तीन चीजें डिस्कस करूंगा। एक होता है curved surface area, curved surface area, ठीक है, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। दूसरा होता है टोटल सरफेस एरिया, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, हिंदी वाले लिखेंगे। तीसरा होता है वॉल्यूम, वॉल्यूम यानी कि आयतन।
तो जो भी फिगर हम डिस्कस करेंगे वहां पर आपको प्रीलिम्स के हिसाब से तीन फॉर्मूलेस पते होने चाहिए, curved surface area, total surface area और वॉल्यूम, क्योंकि इन्हीं तीन प्रश्न के ऊपर आपके सारे आधारित होते हैं प्रश्न प्रीलिम्स में, और एक सवाल ही आता है आपके एग्जाम में। तो हम यहां पर बस फॉर्मूला बेसिस पे यहां पर चीजों को देखेंगे। हालांकि ऐसा नहीं कि मैंने फॉर्मूला बताया क्वेश्चन सॉल्व किया, फॉर्मूले को समझेंगे ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है, सारे फॉर्मूले समझाऊंगा। देखिए अब यहां से जब हम याद करने की बात करते हैं तो बहुत सिंपल तरीके से मैं आपको चीजों को याद करा, करवाऊंगा, क्योंकि देखिए टू डी से आप रिलेट करके थ्री डी को पढ़िए। मैंने अभी अभी आपको एक रेक्टेंगल का एग्जांपल दिया, तो देखिए जो रेक्टेंगल है इसका फर्श, बात समझ रहे हैं, रेक्टेंगल है इसका फर्श, यहां से हाइट दे दिया हमने हाइट। तो इस रेक्टेंगल के एरिया की, फर्श के एरिया की बात करूं तो फर्श का एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेड्थ। जब भी आप एरिया में हाइट से मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो वॉल्यूम निकल जाता है, इस बात का नोट डाउन करिएगा। जब आयतन निकालना है वॉल्यूम, तो यह हमेशा क्या होता है, area multiplied by height, area multiplied by height, जब तक कि ये फिगर जो है कंसिस्टेंटली उसी हाइट से बढ़ रहा है। ऐसा नहीं कि इसको आपने छोटा कर दिया, यानी कोई भी क्रॉस सेक्शन आप ले वही एरिया रहेगा जो इसके फ्लोर का एरिया है। तो लेंथ टू ब्रेड्थ इसका एरिया हो गया, बेस का मल्टीप्लाइड बाय हाइट इसका वॉल्यूम निकल के आएगा। दूसरी बात, जब कर्व्ड सरफेस एरिया निकालना है तो कर्व्ड सरफेस एरिया क्या होता है, perimeter, perimeter multiplied by height. Perimeter का मतलब क्या है, पेरीमीटर का मतलब है परिधि। देखिए कर्व्ड सरफेस एरिया होता क्या, उसका डेफिनेशन समझिएगा। जो भी वर्टिकल फेसेस होते हैं, जैसे आप रूम में बैठे हैं तो आगे पीछे वाले जो वॉल्स हैं और साइड वाले लेफ्ट राइट वाले जो वॉल्स हैं, आगे पीछे वाले वॉल्स और लेफ्ट राइट वाले जो वॉल्स हैं, यही उसका कर्व्ड सरफेस एरिया होता है। तो थोड़ा सा सोचने की कोशिश करिए, जब हम किसी भी दीवार की बात करते हैं तो वो क्या है, वो एक रेक्टेंगल है, क्योंकि इस दीवार का एक हाइट है और एक लेंथ है, या इस दीवार का ब्रेड्थ हो सकता है और हाइट हो सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल इस डायग्राम को देखिए, अगर मैं इस फ्रंट वाले फेस को की बात करूं तो इसका लेंथ ये है और ये इसका हाइट है, तो ये वाला जो है एक एरिया बन गया। अब राइट साइड वाले फेस की बात करें तो मैं कलर चेंज करके आपको बता देता हूं, जैसे कि यहां देखिए ये ब्रेड्थ है इसका और एक हाइट है, ये भी तो एक रेक्टेंगल बन गया। इसी तरह जो फ्रंट फेस है इसके ठीक पीछे एक फेस होगा और जो राइट फेस है इसके ठीक लेफ्ट साइड एक फेस होगा। तो सबके एरिया की बात करूं तो length into height front face का एरिया हो गया, breadth into height right face का एरिया हो गया, फिर लेंथ इंटू हाइट बैक वाले फेस का एरिया हो गया, ब्रेड्थ इंटू हाइट लेफ्ट वाले फेस का एरिया हो गया। तो सबको ऐड करोगे तो ये height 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 common निकाल लेते हैं एच को, दो बार एल है दो बार बी है, तो दो को कॉमन निकाल के एल प्लस बी कर लेते हैं। ये कर्व्ड सरफेस एरिया है। जैसे मैंने आपको बताया perimeter of base into height. अब आप खुद ही सोचिए कि हमने पेरीमीटर डिस्कस करके रखा है रेक्टेंगल का, जो कि होता है two into length plus breadth, ठीक है, ये हमने डिस्कस किया था पिछले वीडियो में। और यहां पर आप देख रहे हैं पेरीमीटर में हाइट मल्टीप्लाई करने पर क्या आता है, कर्व्ड सरफेस एरिया आ जाता है। क्लियर? इतना सिंपल है, आपको चीजों को कनेक्ट करके अगर आप पढ़ेंगे तो बहुत आपको मजा आने वाला है। और इसी प्रकार अगर आपने कर्व्ड सरफेस एरिया निकाल दिया तो आप टोटल सरफेस एरिया, यानी ये वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल है, ठीक है, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी टोटल सरफेस एरिया की हम बात करें तो टोटल सरफेस एरिया यही होता है कि आप इस पूरे सॉलिड फिगर को उठा के पानी में डुबो दीजिए।
पानी जहां जहां इसे टच करे वही टोटल सरफेस एरिया होता है। तो देखिए पानी जो है केवल वर्टिकल फेसेस को टच नहीं करती। वर्टिकल फेसेस को हम क्या कहते हैं, कर्व्ड सरफेस एरिया कहते हैं। लेकिन इसी वर्टिकल फेस में दो फेस जो आपने काउंट नहीं किया उन दो फेसेस को भी काउंट करना होगा, यानी इसका टॉप फेस और बॉटम फेस। तो यहां पर एक्चुअली ये, ये इस तरीके से था, इसमें टॉप फेस कौन सा है, तो टॉप फेस आप कहेंगे सर ये वाला टॉप फेस है, और बॉटम फेस कौन सा है, तो ये इसका फर्श वाला बॉटम फेस है। चाहे टॉप फेस की बात करें चाहे बॉटम फेस की बात करें, इसका एरिया लेंथ इंटू ब्रेड्थ है, इसका भी एरिया लेंथ इंटू ब्रेड्थ है, इसका भी एरिया लेंथ इंटू ब्रेड्थ है, दोनों में इसका एरिया लेंथ इंटू ब्रेड्थ है। मतलब इसमें अगर मैं two into L, two L B अगर मैं ऐड कर लूं तो यहां से आपका एरिया निकल जाएगा, टोटल सरफेस एरिया। ये होता है two into L B plus B H plus H L, ये आपका टोटल सरफेस एरिया होता है। तो इस तरीके से आपको पढ़ना है थ्री डायमेंशंस के फिगर्स को। घनाभ की जब हम बात कर रहे हैं तो मैंने आपको डिटेल में बता दिया स्टार्टिंग में कि अगर थ्री डायमेंशन आप पढ़ रहे हैं मेंसुरेशन का फॉर्मूलाज अगर आप पढ़ रहे हैं तो इस तरीके से कनेक्ट करके चीजों को पढ़िए। टू डी से आप थ्री डी में बढ़ रहे हैं तो यहां पर चीजों को कनेक्ट करके पढ़ेंगे तो कुछ भी आपको नया नहीं लगेगा, ऐसा लगेगा कि आपका रिवीजन ही हो रहा है, नई चीज भी आपको ऐसा लगेगा कि रिवाइज करके आप पढ़ रहे हैं और समझ के पढ़ रहे हैं, तो फॉर्मूला भी भूलने का चांसेस बहुत कम रहता है। ठीक है, अब मैं आपको यहां पर सारे फॉर्मूलेज एक बार नोट डाउन करा देता हूं, इसको आप नोट डाउन करिएगा। जैसे कि ये आपका घनाभ यहां पर है cuboid, इस तरीके से cuboid होता है जिसका लेंथ है, ब्रेड्थ है और ये हाइट है। ठीक, तो वॉल्यूम हो गया length into breadth into height, मैंने बताया एरिया इंटू हाइट होता है। कर्व्ड सरफेस एरिया हो गया two into L plus B यानी perimeter into height. Total surface area होता है भाई curved surface area plus top का एरिया प्लस बॉटम का एरिया। ठीक, तो ये हो जाएगा two into L B plus L H plus B H. Diagonal, diagonal का मतलब भाई यहां से स्टार्ट किया ए से और इस जी वाले पॉइंट पर जाके मिल गया। तो इस तरीके का सवाल एग्जाम में पूछा जा सकता है। एक बक्से में सबसे बड़ा रॉड क्या रखा जा सकता है, तो सबसे बड़ा रॉड वही होता है जो बक्से का डायगोनल होता है, घनाभ का डायगोनल होता है। ठीक है, इस डायगोनल का फॉर्मूला क्या है, तो square root of L square plus B square plus H square. इसको आप पाइथागोरस थ्योरम से प्रूव कर सकते हैं। ठीक है, चलिए चलिए अब अगला सवाल देखते हैं। यहां से अब cuboid हम समझेंगे, इसके प्रश्न कुछ देख लेते हैं। दिया गया sum of length breadth and height of the cuboid is 31 centimetre. तो length plus breadth plus height जो है ये कितना दिया हुआ है, 31 दिया हुआ है। दूसरी बात दिया है इट्स डायगोनल इज 23, तो square root of L square plus B square plus H square, ये डायगोनल है भाई, तो डायगोनल का फॉर्मूला यही होता है, इसका वैल्यू 23 दिया हुआ है। आपको क्या निकालना है इसका टोटल सरफेस एरिया। तो टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला आप लोग जानते हैं, ठीक। टोटल सरफेस एरिया का जो फॉर्मूला होता है two into L B plus L H plus B H होता है, करेक्ट। अब आप खुद बताइए कि इसको आपको फाइंड करने को बोला गया, ये आपको दिया गया, ये आपको दिया गया, तो देखिए ये तो अलजेब्रा का क्वेश्चन बन गया। A plus B plus C दिया है, A square plus B square plus C square दिया है और आपको A B plus B C plus C A ढूंढने को बोल रहा है। तो आप लोग भली भांति जानते हैं कि इसका फॉर्मूला क्या है। अगर आपको इसको निकालना है तो ये कुछ और नहीं होता, two into L B plus L H plus B H, इसका वैल्यू क्या होगा? इसका वैल्यू हो जाएगा L plus B plus H का whole square minus of L square plus B square plus H square. क्योंकि आप लोग जानते हैं कि L plus B plus H square का कुछ फॉर्मूला जो है वो यही होता है, L square plus B square plus H square, जो कि इससे कट जाएगा। इसके बाद इसके अंदर बचता है two L B plus two L H plus two B H, जो कि यहां दिया हुआ है। तो इसका फॉर्मूला यही होगा, ठीक है। तो एल्जेब्रा में अगर आपने वीडियो सारे देखे हैं तो वहां पर ये फॉर्मूला डिस्कस किया गया, उसको आप लोग एक बार रिवाइज कर सकते हैं। तो देखिए 31 का स्क्वायर, इसका वैल्यू क्या हो गया, 31 का स्क्वायर माइनस 23 का स्क्वायर, तो बताइए भाई कितना आ जाएगा। 31 का स्क्वायर 961 होता है, 21 का स्क्वायर 529 होता है, तो 11 में से 9 गया तो बचा 2, ये बन जाएगा 5 में से 2 गया तो बचा 3, और ये बन जाएगा 9 में से 5 गया तो बचा 4, 432 सेंटीमीटर स्क्वायर जो है इसका एरिया हो जाएगा, यानी कि टोटल सरफेस एरिया। क्लियर है, यहां तक समझ में आ गई बातें। तो इस तरीके से आप चीजों को कनेक्ट करके पढ़िए। अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर यहां दिया हुआ है, there is a box of cuboid shape, the smallest side of the box is 25 centimeter and the largest side is 44 centimeter. Which of the following is the volume? देखिए सबसे छोटा जो है बक्से का जो, अ, सबसे छोटी भुजा जो है वो 25 है और सबसे बड़ी भुजा जो है वो आपकी 44 है। तो निम्न में से कौन सा विकल्प उसके घनाभ का आयतन हो सकता है बोला गया। देखिए भाई घनाभ का जो वॉल्यूम होता है, इस वॉल्यूम का फॉर्मूला आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, ये होता है length into breadth into height, length into breadth into height. आपको यहां पर केवल दो चीजें दी है, एक भुजा है 25 और एक भुजा है 44, 44, एक भुजा है 44। दूसरी बात यह कही गई कि ये आपका स्मॉलेस्ट है, सबसे छोटी भुजा है, और ये आपका लार्जेस्ट भुजा है, सबसे बड़ी भुजा है। तो तीसरे वाले भुजा की अगर मैं बात करूं तो ये तीसरे भुजा की जो रेंज होगी वो क्या हो सकती है। आप खुद सोचिए कि अगर यहां पर मैं इस तरीके से घनाभ बना लूं तो इसका लेंथ अगर सपोज करिए दिया हुआ है 25, ब्रेड्थ दिया हुआ है 44 और हाइट अगर x है तो इस x तीसरे वाले साइड की रेंज क्या होगी। स्मॉलेस्ट अगर ये है, लार्जेस्ट ये है, तो कभी भी ये इससे छोटा नहीं होगा और इससे बड़ा नहीं हो सकता, इसके इर्द गिर्द इसके बीच में बैठ चलता रहेगा। तो अगर वॉल्यूम का स्मॉलेस्ट वैल्यू मैं पूछूं आपसे तो स्मॉलेस्ट वैल्यू हो जाएगा 25 इंटू, इसका वैल्यू भी 25 ले लेते हैं, सबसे छोटा वैल्यू जो पॉसिबल है इंटू 44। और वॉल्यूम का जो लार्जेस्ट वैल्यू हो सकता है, लार्जेस्ट वैल्यू जो हो सकता है वो हो सकता है 25, इसका वैल्यू भी 44 ले सकते हैं क्योंकि 44 से बड़ा नहीं हो सकता, ये इसका वैल्यू हो जाएगा। तो भाई अब इन दोनों के बीच में ही हमारा वॉल्यूम लाई करेगा। कहने का मतलब अगर इसका वैल्यू और इसका वैल्यू आप निकाल लें तो वही ऑप्शन सही होगा जिसमें वॉल्यूम इन दोनों के बीच में आ रहा है, क्योंकि इससे बड़ा नहीं हो सकता, इससे बड़ा नहीं हो सकता वॉल्यूम, इससे छोटा नहीं हो सकता। तो आपको यही देखना होगा इसके बीच में क्या लाई कर रहा है। तो देखिए आइए इसको मल्टीप्लाई करके देखते हैं कितना होगा। अगर यहां से एक 4 को यहां भेज दूं तो 100 बन जाएगा, ये बन जाएगा 11 और ये बन जाएगा 27500।
एक चार को यहाँ बन जाऊँ भेजूं तो 100 बन जाएगा, 100 के बाद यहाँ पर आपका 11 मल्टीप्लाई होगा तो बचेगा 484 और दो जीरोस यहाँ पे आ जाएंगे, ठीक है। तो 27500 से 48400 के बीच में जो वैल्यू है, केवल एकमात्र वैल्यू ऐसा दिख रहा है 3600, बाकी तो संभव ही नहीं है क्योंकि स्मॉलेस्ट साइड ये है और लार्जेस्ट साइड ये है, तो इससे छोटा नहीं हो सकता, इससे बड़ा नहीं हो सकता इसका वॉल्यूम। चलिए, longest pole that can be placed in a room, तो डायगोनल होता है जिसका वैल्यू होता है L square plus B square plus H square, यही इसका आंसर होगा। मतलब 16 का स्क्वायर प्लस 8 का स्क्वायर प्लस 11 का स्क्वायर, 16 का स्क्वायर कितना 256, 8 का स्क्वायर कितना 64, 121, 11 का स्क्वायर, ठीक। तो अगर इसको 4 को यहां भेजे, 260 में 60 जुड़ेगा 320, 320 में इतना जुड़ेगा तो 441 आएगा, 441 का स्क्वायर रूट करेंगे तो 21 आ जाएगा। बी सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर। अब आते हैं घन पे यानी cube पे। देखिए जब cube की बात हो रही है ना, तो cube जो है क्या होता है, एक cuboid में अगर सारे लेंथ ब्रेड्थ हाइट इक्वल हो गए तो बन जाता है cube. तो cube एक ऐसा cuboid है, घन एक ऐसा घनाभ है जिसके सारे भुजाएं बराबर हो गई। तो आइए थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं फॉर्मूलेस पे। तो सिंपल है कि यहां पर जो लेंथ है और ब्रेड्थ है, हाइट है, आप क्या करेंगे, length is equal to breadth is equal to height is equal to A डाल देना। ए जो है घनाभ की, घन की भुजा है, तो इन सभी फॉर्मूलेज में आप ए डाल दीजिए, आपका वैल्यू आ जाएगा। तो जैसे यहां पर आप देख पा रहे हैं cube दिया हुआ है, इस cube में देखिए वॉल्यूम ए cube है, क्योंकि मैंने कहा length is equal to A, breadth is equal to A और height is equal to A. Curved surface area या लेटरल सरफेस एरिया की बात करें तो फोर ए स्क्वायर होगा, क्योंकि भाई आप थोड़ा समझिएगा, ये टोटल फेसेस अगर देखेंगे तो लेफ्ट राइट आगे पीछे और ऊपर नीचे छह फेसेस होते हैं। तो कर्व्ड सरफेस एरिया में केवल चार फेसेस होंगे, लेफ्ट राइट फ्रंट और बैक का। सारे के सारे स्क्वायर्स है क्योंकि cube में सारे साइड्स इक्वल होते हैं। एक फेस का एरिया ए स्क्वायर है, तो चारों फेस है आगे पीछे और लेफ्ट राइट का, तो चार ए स्क्वायर इसका एरिया होगा। इसमें टॉप फेस बॉटम फेस को जोड़ दें तो ऊपर भी ए स्क्वायर नीचे भी ए स्क्वायर, तो पूरा का पूरा सिक्स ए स्क्वायर हो जाएगा। डायगोनल की बात करें तो ए रूट थ्री इसका डायगोनल होता है। तो अगर आपको किसी cube का डायगोनल दिया है, आपको बोले एरिया निकालने, तो यहां पर ए की जगह डाल देना डी बाय रूट थ्री, तो D cube by three root three इसका एरिया हो जाएगा। क्लियर? तो आशा करता हूं ये फॉर्मूलेज आपने नोट डाउन कर लिए होंगे। अब चलते हैं इसके सवाल देख लेते हैं। Three solid cubes of edges 8 centimeter, 6 centimeter, 7 centimeters are melted together to make a new cube. 71 centimeter cube of the material is lost due to improper handling. What is the area of the whole surface area of the newly formed cube? देखिए, जब भी आप किसी मेटल को, किसी एक ठोस फिगर को जब आप मेल्ट करते हैं, पिघलाकर नया कुछ बनाते हैं, तो पहले वाले जो फिगर है उसका वॉल्यूम यानी आयतन और बाद में जो चीज बनेगा उसका आयतन बराबर होता है। तो देखिए यहां पहले वाले का जो वॉल्यूम है इसका वॉल्यूम जो होता है, वॉल्यूम आपको पता है ये ए क्यूब होता है। तो पहले एक 8 सेंटीमीटर का आपके पास क्यूब था जिसका वॉल्यूम 8 क्यूब होगा, 6 सेंटीमीटर का एक क्यूब था जिसका वॉल्यूम 6 क्यूब होगा, 7 सेंटीमीटर का एक क्यूब होगा जिसका 7 क्यूब होता है। इन तीनों को आपने मेल्ट किया तो पहले जब ये वॉल्यूम था इसमें से कुछ लॉस हुआ, कितना लॉस हुआ तो 71 का लॉस हुआ, तो माइनस का 71। अब ये वॉल्यूम किसके बराबर होगा, एक नए घन के बराबर होगा। इस घन के भुजा को मैं मान लेता हूं ए, तो इसका वॉल्यूम हो जाएगा ए क्यूब, तो ए क्यूब के बराबर होगा। यहां तक क्लियर, यहां से ए निकल जाएगा। बताइए भाई कितना आ रहा है, ये बन जाएगा आपका 512, 6 क्यूब मतलब 216, 7 क्यूब मतलब 343, तीनों को जोड़ने पर ये बन गया 11, ये बन गया 7 और ये बन गया 1071। तो 1071 माइनस का 71 बराबर ए क्यूब है, मतलब 1000 बराबर ए क्यूब है, और 1000 अगर ए क्यूब है तो ए बराबर 10 हो जाएगा क्यूब रूट लेने पर। अगर ये ए है मतलब ये इसका जो भुजा है ये 10 है। आपको यहां पर नवगठित जो घन है इसकी पूरी सतह का क्षेत्रफल चाहिए, और पूरी सतह का क्षेत्रफल होता है सिक्स ए स्क्वायर, जो कि हो जाएगा सिक्स इंटू हंड्रेड और ये हो जाएगा six hundred centimetre square, six hundred centimetre square, मतलब सी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। यहां तक clear. A solid cube is cut into 27 identical cubes. What is the percentage increase in the total surface area? एक ठोस घन को 27 समरूप घनों में काटा जाता है, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी बताना है। देखिए जब आप इसको 27 आइडेंटिकल क्यूब्स में काटते हैं, ध्यान ये रखिएगा कि जब क्यूब को कटा जाता है तो यहां पर अगर आइडेंटिकल क्यूब्स में काट रहे हैं तो ये क्यूब्स में कटता है, मतलब अगर इसका क्यूब रूट आप लेंगे तो किस इसका क्यूब रूट जो आएगा वो आएगा 3, मतलब आपने इस पूरे बड़े क्यूब को 3 जगह से आपने काटा होगा, ठीक। अगर ये बड़ा क्यूब है इसको आपने 3 साइड से बराबर बराबर काटा होगा इस तरीके से, समझिएगा इसको। एक कट आपने लगाया होगा ऐसा तो यहां से ऐसा कटेगा ये, दूसरा कट आपने लगाया होगा ऐसा तो यहां से ऐसा कटेगा, तीसरा कट आपने लगाया होगा ऐसा, और चौथा कट आपने लगाया होगा ऐसा, ठीक है। और आपने कुछ इस तरीके से भी कट किया होगा इस तरीके से, तब जाके 27 क्यूब निकले होंगे ऐसे छोटे छोटे क्यूब्स, ठीक। दो कट ऐसे, दो कट ऐसे और दो कट ऐसे, इस तरीके से काटने पर 27 क्यूब निकले होंगे। आपको बोला जा रहा है कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी। देखिए हमेशा जब भी आप किसी बड़े फिगर को काट काट कर छोटा कर देते हैं, ऐसे कंडीशन में हमेशा सरफेस एरिया बढ़ते जाता है, क्योंकि सोचिए जैसे ही आपने यहां एक कट किया तो अंदर जो, जो है एक स्क्वायर एक्स्ट्रा निकल के, दो स्क्वायर एक्स्ट्रा निकल के आ गए, एक इधर लेफ्ट वाले में, एक उधर राइट वाले में। तो जितने बार आप कट करते हैं उतने नए नए स्क्वायर्स निकलते जाते हैं। तो अगर आपने 27 छोटे छोटे स्क्वायर बना दिए तो इसमें सरफेस एरिया बढ़ जाएगा। कितना बढ़ जाएगा उसके बारे में डिस्कशन करते हैं।
तो मान लेते हैं भाई इसका जो लेंथ है 3 सेंटीमीटर का, ये 1 सेंटीमीटर का लेंथ, ये 1 सेंटीमीटर का लेंथ, ये 1 सेंटीमीटर, 3 सेंटीमीटर का लेंथ मान लेते हैं। तो अगर ये पूरा का पूरा 3 सेंटीमीटर है तो इनिशियली जो आपका कर्व टोटल सरफेस एरिया होगा वो हो जाएगा 6 इंटू थ्री स्क्वायर। अनुपात, छोटे छोटे जो cube बने हैं इन छोटे छोटे क्यूब्स का लेंथ 1 है, ऐसे 27 cube बने तो 27 मल्टीप्लाइड बाय हर एक छोटे cube का जो सरफेस एरिया होता है वो होता है 6 इंटू ए स्क्वायर, तो 6 इंटू वन स्क्वायर। बात समझ में आ रही है? टोटल सरफेस एरिया जो होता है किसी भी cube का वो होता है सिक्स ए स्क्वायर। इस फॉर्मूले को हम यूज कर रहे हैं। तो स्टार्टिंग में ए 3 था तो सिक्स इंटू तीन स्क्वायर हो गया, बाद में 27 छोटे छोटे cube बने तो 27 into six into A square, इस तरीके से हो गया। अगर हम इसको सॉल्व करें तो ये जो 6 है इस बड़े 6 को काट देगा, ठीक, ये जो 6 है इस बड़े 6 यहां पर 6 को काट देगा, ये 9 है 27 को काटेगा 3, मतलब पहले अगर सरफेस एरिया 1 था तो अब 3 हो गया। तो ये इनिशियल वैल्यू है, फाइनल वैल्यू है। आपसे क्या पूछ रहा है, परसेंटेज इंक्रीज। परसेंटेज इंक्रीज कितना होता है, तो यहां पर आप देखेंगे 2 का इंक्रीमेंट हो रहा है 1 में, मल्टीप्लाइड बाय 100 करेंगे तो 200 परसेंटेज का इंक्रीज है। कितने परसेंटेज का, 200 परसेंटेज का इंक्रीज है। तो बी जो है इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। यहां तक क्लियर है? चलिए आशा करता हूं ये आपको समझ में आया होगा। Next question, a string is wound on the exterior four walls of the cube of side 5 centimeter starting from point C and ending at point D. Find the length of the string. देखिए आप यहां पर समझिएगा, एक स्ट्रिंग को इस सी पॉइंट से आपने बांधना चालू किया, इस स्ट्रिंग को आपने क्या किया, इस सी पॉइंट से आपने बांधना चालू किया और ये बांधते बांधते पीछे से इस तरीके से घुमा होगा, फिर लेफ्ट साइड में घुमा होगा, यहां से राइट साइड में इस तरीके से घुमा। मतलब अगर मैं इस चारों फेसेस को इस तरीके से खोल दूं, पहला फेस, दूसरा फेस, तीसरा फेस और चौथा फेस, तो ये सी है, ये डी है, तो खोलने पर यहां ये सी डैश और ये डी डैश इस तरीके से होगा। तो कुछ इस तरीके से फिगर बनना चाहिए कि ये सी से स्टार्ट होकर ऐसा करके आया है, जिसमें गोल घूमने पर ये स्ट्रिंग इस तरीके से आया होगा। और क्योंकि इसका साइड 5 है तो ये भी 5 होगा, ये भी 5 होगा, ये भी 5 होगा, ये भी 5 होगा, मतलब ये पूरा का पूरा हो गया प-, 20 और ये जो लेंथ है बन जाएगा 5। तो आप जानते हैं एक थ्योरम, पाइथागोरस थ्योरम, जहां पे 90 डिग्री का ट्रायंगल बन रहा है तो पाइथागोरस थ्योरम लगाइए, क्योंकि ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है। सी सी डैश डी एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें सी डी का वैल्यू चाहिए, तो सी डी का वैल्यू हो जाएगा 5 का स्क्वायर प्लस 20 का स्क्वायर का अंडर रूट। 5 का स्क्वायर, 5 का स्क्वायर कॉमन निकाल देते हैं तो यहाँ 1 बचेगा और स्क्वायर रूट के बाहर तो 5 आएगा, यहाँ 1 यहाँ 16 मतलब रूट का 17 बचेगा, तो 5 रूट 17 जो है सवाल का सही उत्तर होगा। C is the correct answer for this question, ठीक है, यहां तक समझ में आ गया। चलिए अब देखिए, identical cubes of largest possible size are cut from the cuboid of size 55, 22 and 3.3 centimetre. तो एक cuboid है भाई जिसमें जो लेंथ है, ब्रेड्थ है और हाइट है, ये 55 दिया हुआ है आपको, ये 55 दिया हुआ है, इसका लेंथ 22 दिया है और ये जो साइड वाला लेंथ है 3.3 दिया है। तो आइडेंटिकल क्यूब्स जब निकालने को बोला जा रहा है तो एक ऐसा वैल्यू होगा जो इसको भी पूरी तरह से काटे, इसको भी पूरी तरह से काटे और इस तरीके से भी वर्टिकली भी पूरी तरह से इसको काटे। तो ऐसा कौन सा वैल्यू हो सकता है? वो एचसीएफ ही होगा इन तीनों वैल्यूज का। तो आपको एचसीएफ निकालना होगा कि cube का जो साइड होगा, साइड ऑफ cube, ये हो जाएगा एचसीएफ किसका किसका, 22 का, क्योंकि भाई ये चीज इसको काट रहा है 55 का, और ये 33.3 है, 3.3 को आप लिख सकते हैं 33 डिवाइडेड बाय 10, ठीक। और जब भी फ्रैक्शन के एचसीएफ की बात होती है तो ये होता है HCF of numerator divided by LCM of denominator. तो जब आप एचसीएफ निकालेंगे तो एचसीएफ न्यूमरेटर का निकलेगा 22 का, 55 का और 33 का। और जब आप एलसीएम भी निकालना होगा जिसको डिवाइड करेंगे आप 1 का, क्योंकि इसके नीचे 1 है, इसके नीचे 1 है, 1 का, 1 का और 10 का। तो इसका एक्चुअली एलसीएम एचसीएफ जो होगा वो हो जाएगा 11 डिवाइडेड बाय 10, क्योंकि यहां से 11 एचसीएफ आ रहा है, नीचे एलसीएम 10 आ रहा है। What is the total surface area of the small cubes taken together. अब देखिए क्यूब्स कितने बने वो, वो निकालना बहुत जरूरी है। तो देखिए यहां से जब आप इसको काटेंगे तो एक्चुअली 1.1 है, ठीक, 1.1। यहां से जब आप काटेंगे तो छोटे-छोटे यहां पर कट लगना चालू होंगे 1.1 लेंथ की, 1.1 लेंथ, 1.1 लेंथ, 1.1 लेंथ। तो इस तरीके से आप देखेंगे तो यहां से कितने cube निकलेंगे, आपका जवाब होगा सर यहां से 22 डिवाइडेड बाय 1.1 इतने cube निकलेंगे। यहां से जब आप काटेंगे 1.1, 1.1, 1.1 तो यहां पर आपका 55 डिवाइडेड बाय 1.1 इतने क्यूब्स निकलेंगे। यहां से जब आप काटना चालू करेंगे तो 1.1, 1.1 दो बार में ये पूरा कर जाएगा, यानी इसको यहां पर 3 cube निकलेंगे तो ये हो जाएगा 3.3 डिवाइडेड बाय 1.1। मतलब टोटल क्यूब्स की बात करूं तो यहां से 20, यहां से 50 और यहां से 3 cube, मतलब कि मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां से कितना हो गया, ये बन जाएगा आपका 1000 इंटू तीन, मतलब 3000 cube निकल रहे हैं, 3000 cube. और आपको पूछ रहा है कि टोटल सरफेस एरिया कितना है, क्या निकालना है आपको, इन घनों का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो टोटल सरफेस एरिया जो होता है वो एक एक cube का सिक्स ए स्क्वायर होता है, लेकिन 3000 है तो 3000 cube से मल्टीप्लाई भी करना होगा, हर एक cube का साइड 1.1 है, तो 6 मल्टीप्लाइड बाय 1.1 का स्क्वायर हो जाएगा तो 1.21 आ जाएगा, 121 इंटू तीन इंटू हजार, ठीक है, तीन इंटू छह होता है अट्ठारह, और दो जीरो से इसके डेसिमल को हटाने जाएंगे, एक जीरो और आगे आ जाएगा तो 1210 आएगा, तो एक शून्य और 18 से गुणा करने पर लास्ट में 8 आ रहा है, तो ऐसा एकमात्र ऑप्शन जो है वो यही होगा। चाहे तो आप पूरा कैलकुलेट कर लीजिए, 18 से कैलकुलेट कर लेंगे तो यहाँ thirty six plus one thirty seven आएगा, अट्ठारह एकम अट्ठारह, तीन है यहाँ पर, तो, अ, एटीन प्लस यहाँ पर तीन जोड़ने पर यहाँ पर टू वन आएगा, टू वन सेवन एट जीरो, ठीक है। तो वही आ रहा है, बट आप डेसिमल के बाद देख सकते हैं, जीरो के बाद एट आ रहा था, तो एकमात्र ऑप्शन ऐसा सेट किया हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं हम नेक्स्ट फिगर पे, जिसमें कि हम डिस्कस करेंगे सिलेंडर के बारे में, यानी बेलन। देखिए सिलेंडर क्या होता है, देखिए अभी तक हमने क्या डिस्कशन किया, हमने डिस्कशन किया cuboid और हमने डिस्कस किया cube. Cuboid था जब आप रेक्टेंगल को एक हाइट देते हैं। सिलेंडर क्या होता है, सिलेंडर जब आपने एक सर्कल देखा, इस सर्कल को आपने हाइट दे दिया, तो यही क्या बन जाता है, यही आपका सिलेंडर बन जाता है। अब फॉर्मूले को याद करने के लिए मैंने क्या बताया है आपको कि आप ये बस ध्यान रखिए कि इसका जो एरिया है मल्टीप्लाइड बाय इसका हाइट जो होगा वही आपका वॉल्यूम हो जाता है। तो वॉल्यूम, इस सर्कल का वॉल्यूम पाई आर स्क्वायर होता है, मल्टीप्लाइड बाय हाइट करेंगे तो वॉल्यूम निकल के आ जाएगा। क्लियर? तो इसी के तहत आप यहां से इसको नोट डाउन करना चालू करेंगे कि इसका जो वॉल्यूम होता है सिलेंडर का पाई आर स्क्वायर एच होता है। कर्व्ड सरफेस एरिया निकालना है तो पहले सरकमफ्रेंस निकालेंगे, और सर्कल का सरकमफ्रेंस होता है टू पाई आर. इस वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको शॉर्ट ट्रिक बताया कि पाई आर स्क्वायर को और टू पाई आर को शॉर्ट में कैसे निकालना है। यहाँ 154 इंटू के स्क्वायर होता है, जहां पर के जो है सात का कितना गुणज है, सेवन के मल्टीपल्स पे क्या चल रहा है ये, और यहां पर आपका 44 के होता है टू पाई आर का वैल्यू मल्टीप्लाइड बाय इसमें हाइट करेंगे। तो इसका यूज भी करना सीखिए जब जब यहां पर सिलेंडर का सवाल आता है। कर्व्ड सरफेस एरिया आपने निकाल दिया, अब टॉप और बॉटम का एरिया, अब टॉप और बॉटम क्या है, टॉप भी एक सर्कल है, बॉटम भी एक सर्कल है, दोनों का pi r square pi r square जोड़ोगे तो टू पाई आर स्क्वायर जुड़ जाएगा। यदि टू पाई आर को कॉमन निकाले तो अंदर बचेगा एच प्लस आर. मतलब अगर कर्व्ड सरफेस एरिया और टॉप टोटल सरफेस एरिया इसका अगर रेशियो के ऊपर प्रश्न आ गया तो वो रेशियो कुछ और नहीं होगा, two pi r two pi r को कैंसिल कर दीजिए, हाइट और हाइट प्लस रेडियस का रेशियो होता है वो। कभी भी कर्व्ड सरफेस एरिया और टोटल सरफेस एरिया के रेशियो के ऊपर सवाल आ जाए तो तुरंत आप समझना कि हाइट का is to height plus radius का रेशियो दिया हुआ है, ठीक। तो base area pi r square होता है, इसमें हाइट मल्टीप्लाई करेंगे वॉल्यूम आएगा। सरकमफ्रेंस टू पाई आर होता है, इसमें हाइट मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका कर्व्ड सरफेस एरिया आएगा। इसमें टॉप और बॉटम एरिया जोड़ देने पर two pi r into h plus r I, ये आपका टोटल सरफेस एरिया होता है। यही तीन चीज हमको डिस्कस करना है हर एक फिगर के बारे में। और मैंने आपको जैसे बताया था कि केवल हम फॉर्मूला नहीं बल्कि उसको समझेंगे भी कि वो फॉर्मूला बना कैसे है, ठीक है। तो आइए समझते हैं। यहां पर पहला प्रश्न आपके स्क्रीन के ऊपर यहां दिया हुआ है, बोल रहा है circumference of the base of a cylinder is 158.4 and its height is 1 metre, how many litres of water can it hold. अब देखिए कितने लीटर पानी होल्ड कर सकता है ये आपको निकालने को बोला जा रहा है। आप एक चीज ध्यान रखिएगा कि जब एक मीटर cube का कोई टैंक है ये 1000 लीटर को होल्ड कर सकता है। एक मीटर cube का मतलब यह है कि आप एक मीटर लेंथ, एक मीटर ब्रेड्थ और एक मीटर हाइट, इस तरीके का कोई अगर टैंक आपको दे दिया जाए या बर्तन दे दिया जाए तो एक मीटर बाय एक मीटर बाय एक मीटर में जब आप यहां पर पानी भरना चालू करेंगे तो 1000 लीटर पानी आता है। इस तरीके से आप इसको समझेंगे, ठीक। अब एक मीटर का मतलब होता है, एक मीटर का मतलब होता है 100 सेंटीमीटर्स। तो जब आप यहां पर 100 इंटू 100 इंटू 100 करेंगे तो 10 के घात 6 हो जाएगा। तो 1000 लीटर अगर 10 के घात 6 के बराबर होता है तो आप ये लिख सकते हैं कि ये 10 to the power of 6 centimetre cube के बराबर है। या आप इन दोनों का रिलेशन निकालना चाहें तो ऐसा होगा कि 1 लीटर जो है 1000 सेंटीमीटर क्यूब के बराबर है। या इसका उल्टा भी आप याद करके रखिए कि अगर 1 सेंटीमीटर क्यूब निकालना है तो 10 के घात माइनस तीन लीटर होता है, 10 के घात माइनस तीन लीटर होता है। क्लियर? चलिए अब आइए इसको सॉल्व करते हैं। यहां circumference of the base of the cylinder is 154.4 दिया हुआ है। किसी भी सरकमफ्रेंस यानी कि बेस ऑफ द सिलेंडर का सरकमफ्रेंस जो होता है 44 के होता है। 44 के बराबर कितना है? 158.4। 44 के जो है 154, 58.4 के बराबर है, जिसमें के का मान आप निकाल सकते हैं। हाइट जो दिया हुआ है, एच दिया हुआ है, एच दिया हुआ है 1 मीटर, जो कि किसके बराबर है? 100 सेंटीमीटर के बराबर है। हाइट दिया हुआ है जो कि 100 सेंटीमीटर के बराबर है। How many litres of water can it hold आपको निकालना है। तो जब वाटर होल्ड करने की बात बारी आ रही है तो पहले आप यहां पर वॉल्यूम निकालेंगे और वॉल्यूम में हमारा जो है, अ, रिलेशन जो दिया उसको हम यहां पर निकाल सकते हैं, क्योंकि लीटर में आपको निकालना है कितना यहां पर पानी होल्ड करेगा। ठीक है, तो लीटर का रिलेशन हमने सीख लिया, तो पहले वॉल्यूम निकाल लीजिए सेंटीमीटर में या मीटर में, जो भी कंफर्टेबल है। उसके बाद फिर आप यहां पर सारी चीजें कैलकुलेट करके कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक, सरकमफ्रेंस क्या होता है भाई? 2 पाई आर होता है, और 2 पाई आर का शॉर्ट ट्रिक मैंने आपको बता के रखा है, 44 के को इसके बराबर कर दीजिए, तो के बराबर क्या होगा? 158.4 डिवाइडेड बाय 44। अगर मैं 11 से काटूं तो ये बन जाएगा 4, इसको 11 से काटे एकम 48 आ रहा है तो 4 बार जाएगा, फिर 4 आ रहा है तो 4 टाइम्स जाएगा। ठीक है, 4 से काटने पर वैल्यू बन जाएगा 3, 12 से, और 12 के बाद 24 आ रहा है तो 0.6 आ जाएगा। ठीक है, तो के जो है 3.6 है। मतलब कि अगर आपको वॉल्यूम निकालना है तो वॉल्यूम होता है pi R square multiplied by H. अब इस पाई आर स्क्वायर के लिए शॉर्ट ट्रिक क्या है, ये के मल्टीप्लीकेशन फैक्टर के स्क्वायर को आपको मल्टीप्लाई करना होगा 154 से, तो 154 इंटू 3.6 का स्क्वायर जो है ये आपका यहां पर वैल्यू आ जाएगा। और एच जो है, हाइट कितना दिया है, हाइट दिया है 100 सेंटीमीटर, तो मैं सारी चीजों को सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर रहा हूं, तो ये सेंटीमीटर क्यूब है। ध्यान दीजिएगा कि हमने यहां पर जो वैल्यू लिया था सेंटीमीटर में था, तो ये आपका सेंटीमीटर क्यूब में आएगा क्योंकि हाइट को मैंने सेंटीमीटर में डाला हुआ है। ये इतना सेंटीमीटर क्यूब इसका वॉल्यूम है। तो अगर लीटर में कन्वर्ट करना है तो आप जानते हैं एक सेंटीमीटर क्यूब में एक बटे एक हजार लीटर होता है, तो डिवाइडेड बाय 1000 करके आप इसको लीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं। यहां डिजिटल सम नहीं लगेगा क्योंकि आपको दशमलव के एक स्थान तक लगभग निकालना है, तो यहां डिजिट्स चेंज हो चुके हैं, तो डिजिटल सम यहां काम नहीं आएगा। अगर डिजिटल सम एग्जैक्ट वैल्यू दिया रहता तो आप यहां डिजिटल सम लगाते, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता। तो इसके लिए आप यहां पर क्या करेंगे, पूरा सॉल्व करना होगा। ठीक, तो बताइए भाई कितना होगा, दो जीरोस तो यहां डायरेक्टली कर गए, 3.6 का स्क्वायर निकालना है तो 154।
12.96 होता है, ठीक, 12.96। और यहां पर एक 10 है तो इस 10 के लिए आपको यहां पर एक दशमलव जो है यहां पर शिफ्ट हो जाएगा। तो एक दशमलव जो 12.96 आ रहा था उसके इस 10 की वजह से इस दशमलव को थोड़ा और लेफ्ट में शिफ्ट कर लेते हैं, ठीक। तो बताइए वैल्यू कितना आएगा। सबसे पहली बात 154 तो पूरा आएगा एक से मल्टीप्लाई करने पर, दो से मल्टीप्लाई करने पर 308 आएगा, तो 30.8 यहां लिख लेते हैं क्योंकि दशमलव है। अब 9 से मल्टीप्लाई करना है तो देखिए लगभग मान अगर देखें तो 184 तो यही हो गया। 9 से इसको गुणा करेंगे, 9 से गुणा करने पर जो वैल्यू आएगा वो आएगा 36, ठीक, और 45 प्लस 3 तो 48, 9 प्लस 1 तो 13, यहां पर दो दशमलव मान आ जाएगा 13.86 इस तरीके से। लास्ट में 6 है तो बहुत मिनिमम वैल्यू यहां पर और आने वाला है आगे, ठीक है। 6 से और मल्टीप्लाई करने पर यह बन जाएगा आपका 924, और क्योंकि 3 दशमलव है तो 0.924 ये वैल्यू आएगा। इसको मल्टीप्लाई करने पर ये वैल्यू आ रहा है, अगर आप जोड़ें तो लगभग मान इसका निकल के आ जाएगा। कितना आएगा बताइए। तो यहां लास्ट में 4 है, 2 प्लस 6 8 हो गया, 8 प्लस 8 16 प्लस 9 27, 2 यहां कैरी फॉरवर्ड, ठीक है, तो 6 प्लस 3 9 आ गया, फिर ये आपका फिर से 9 हो गया, 199.784 वैल्यू आ रहा है, तो 199.784, तो लगभग मान देखा जाए तो इसके आसपास है, 199.6 के आसपास है, ठीक है। तो यही आपका मान हो जाएगा अप्रोक्सीमेटली, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर दिया हुआ है, 8 सेंटीमीटर ऊंचे ठोस लंबे वृत्तीय जो बेलन है इसकी आयतन इतना दिया हुआ है, इसके वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगी आपको बताना है। तो देखिए सबसे पहली बात वॉल्यूम और कर्व्ड सरफेस एरिया का फॉर्मूला पता होना चाहिए। वॉल्यूम होता है पाई आर स्क्वायर एच, तो पाई इंटू आर स्क्वायर आपको रेडियस नहीं दिया है, हाइट दिया है 8, इसका वैल्यू आपको दिया है 392 पाई, तो 392 पाई दिया तो सबसे बढ़िया बात है कि पाई और पाई को कट कर दिया जाए। 8 से काटोगे तो 4 बार कटेगा, 32 से 72 आ रहा है तो 9 बार जाएगा। ये 49 देखते साथ समझ में आता है 7 का स्क्वायर है तो रेडियस जो है ये बन जाएगा 7, रेडियस जो है ये बन जाएगा 7, ठीक है। अब यहां से टोटल सरफेस यानी कि कर्व्ड सरफेस एरिया निकालना है, तो कर्व्ड सरफेस एरिया क्या होता है, 2 पाई आर एच होता है, तो 2 इंटू पाई इंटू रेडियस क्या है 7 है, हाइट कितना दिया हुआ है, हाइट दिया हुआ है 8, तो 8 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, 56 मल्टीप्लाइड बाय 2 करोगे तो 112 पाई आएगा। 112 पाई मतलब सी जो है इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां दिया हुआ है, ratio of the volume of the two right cylinders A and B is X and Y, ratio of their heights is A and B, what is the radius of their radius. तो मान लेते हैं एक जो है वॉल्यूम, देखिए वॉल्यूम होता क्या, वॉल्यूम होता है पाई आर स्क्वायर एच, तो वॉल्यूम जो ए का होगा डिवाइडेड बाय वॉल्यूम जो बी का होगा, ये पाई तो कांस्टेंट है, ये चेंज नहीं होने वाला। रेडियस ए का लेंगे, हाइट भी ए का लेंगे, ठीक, डिवाइडेड बाय पाई, इसका रेडियस बी का लेंगे, यहाँ पर हाइट बी का लेंगे, ठीक है। तो ये पाई पाई तो भाई सेम है, पाई कांस्टेंट है, पाई ए का बी का नहीं होता, पाई पाई होता है, कांस्टेंट कट जाएगा, ठीक है। और यहाँ से रेशियो जो दिया है हाइट का ए टू बी दिया है, वॉल्यूम का जो रेशियो दिया है ये एक्स इज टू वाई दिया है, तो वॉल्यूम के रेशियो की जगह एक्स बाय वाई लिख लेते हैं। Radius of A by radius of B जो है इसका होल स्क्वायर ऐसा ही लिख लेते हैं, और height of A by height of B इसके बारे में दिया है कि ए अनुपात बी दिया हुआ है, तो यहाँ से मल्टीप्लाई हो जाएगा ए अनुपात बी। तो अगर आपसे कोई पूछे कि radius of A divided by radius of B का होल स्क्वायर कितना है, तो इस एक्स में ये बी मल्टीप्लाई होगा तो एक्स बी आएगा, इस वाई में ये ए मल्टीप्लाई होगा तो वाई ए आएगा। Radius of A by radius of B निकालना है, स्क्वायर है, तो आप इस स्क्वायर को दूसरे तरफ भेजेंगे तो स्क्वायर रूट बन जाएगा, तो X B by Y A कहाँ दिख रहा है, एक्स बी बाय वाई ए, ये जो डी ऑप्शन है यही सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो रेडियस का अनुपात निकालना था जो कि स्क्वायर में था, दूसरे तरफ भेजोगे स्क्वायर रूट आएगा, तो X B by Y A इसका सही उत्तर होगा। अब आते हैं भाई हम कोण में। देखिए कोण क्या है, सिलेंडर की जब हम बात कर रहे थे तो सिलेंडर क्या था कि पूरे के पूरे एरिया में इसका, पूरे के पूरे हाइट में इसका एरिया कांस्टेंट था, सर्कल कहीं भी कट करो सर्कल सर्कल दिखेगा। लेकिन कोण में क्या होता है, कोण जो होता है ये सर्कल तो रहता है, लेकिन ये सर्कल यहाँ काटोगे तो थोड़ा छोटा हो जाएगा, थोड़ा और ऊपर काटोगे छोटा हो जाएगा, ऊपर जाकर ये एक बिंदु बन जाता है, छोटा होते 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 इस तरीके से यहाँ ऊपर तक जाकर एक बिंदु बन जाता है। तो मैंने आपको ट्रिक जो बता के रखा है कि जब वॉल्यूम निकालना है तो area of the base multiplied by height करना है, ये तभी तक सही है जब आप कहीं पर भी इसके हाइट में कट लगाइए तो एरिया सेम हो। जब ये छोटा होते होते एक पॉइंट पर आ गया तो जो वॉल्यूम सिलेंडर का होता है उस सिलेंडर का एक तिहाई वॉल्यूम इसका होगा। तो वॉल्यूम ऑफ अ कोन कैसे याद रखना है, सिलेंडर के वॉल्यूम का वन थर्ड वॉल्यूम जो है वो वॉल्यूम ऑफ द कोन होता है। इस तरीके से आप इसको याद रखेंगे, ठीक है। चलिए चलिए तो यहां दिया हुआ है कोण, कोण के बारे में मैंने आपको बता दिया, वॉल्यूम होता है one by three pi R square H. देखिए यहां पर एक स्लैंट हाइट होता है यानी तिरछी ऊंचाई, इस स्लैंट हाइट को एल को हम कहते हैं तिरछी ऊंचाई, मतलब ये जो साइड वाला जो लेंथ है यहां से लेकर यहां तक का लेंथ, इसी को हम एल से रिप्रेजेंट करते हैं। एल होता है स्लैंट हाइट यानी तिरछी ऊंचाई। ये हाइट जो है पूरा का पूरा कोण का हाइट जो है यहां से लेकर इसके एपेक्स से लेकर यहां वर्टिकल ड्रॉप करने पर जो आता है सेंटर पर, और इस सेंटर से इसके एज को जोड़ दिया जाए तो यही इसका त्रिज्या कहलाता है बेस का। तो आपको यहां एक राइट एंगल ट्रायंगल दिखाई दे रहा होगा जिसका हाइट एच है, बेस रेडियस है और हाइपोटेन्यूज जो है वो एल है जो कि है तिरछी ऊंचाई यानी स्लैंट हाइट। पाइथागोरस थ्योरम के तहत आप जानते हैं एल स्क्वायर बराबर H square plus R square होगा, तो एल बराबर square root of H square plus R square होगा। अगर ट्रिपलेट वैल्यूज यूज हो रहा है तो आपको इसकी कोई आवश्यकता नहीं है, लेकिन अगर ट्रिपलेट वैल्यू यूज नहीं हो रहा है वहां पर आपको ये चीज यूज करना पड़ेगा, अनिवार्य हो जाता है, ठीक है। चलिए कर्व्ड सरफेस एरिया क्या है, पाई आर एल है, इसका नोट बनाइएगा जिसमें एल जो है ये स्लैंट हाइट है, हाइट नहीं है, ठीक है।
कर्व्ड सरफेस एरिया आ गया तो टोटल सरफेस एरिया हमेशा होता है curved surface area plus top face plus bottom face. तो टॉप फेस क्या है? टॉप फेस तो पॉइंट है, पॉइंट का तो अपना लेंथ नहीं होता, तो एरिया कैसे हो सकता है? तो इसका एरिया तो जीरो होगा, ठीक, इस पॉइंट का एरिया जीरो होगा, लेकिन बॉटम फेस एक सर्कल है, इस सर्कल का अपना एरिया होता है पाई आर स्क्वायर। तो इस पाई आर एल में प्लस पाई आर स्क्वायर करोगे तो पाई आर कॉमन निकल गया, तो pi r into L plus R इसका टोटल सरफेस एरिया होगा। तो तीन चीजें हमेशा डिस्कस करनी है, curved surface area, total surface area, volume, तीनों हमने डिस्कस कर लिया कौन का। अब चलिए इसके कुछ सवाल देख लेते हैं ताकि फॉर्मूला कैसे यूज करना है आपको क्लियर हो जाएगा। Height of the cone is 24, area of base is 154, what is the curved surface area. देखिए बेस, अगर एक कोण की हम बात कर रहे हैं, इस कोण का जो बेस है एक सर्कल होता है, इस सर्कल का जो एरिया होता है पाई आर स्क्वायर होता है। पाई आर स्क्वायर को हम 154 के स्क्वायर से निरूपित कर सकते हैं, जिसमें के आर जो होता है 7 के होता है। तब इसका वैल्यू 154 दिया है, तो डायरेक्टली आप समझ सकते हैं कि रेडियस जो है वो 7 है, ठीक है। तो ये माइंड में आप ये चीज कैलकुलेट कर सकते हैं, जैसे आपको दिखा 154 का मल्टीपल या 154 दिख गया, वहां से रेडियस आप मौखिक रूप से ओरली कैलकुलेट कर सकते हैं कि रेडियस 7 है। इससे बहुत टाइम बचता है, ठीक। तो ये मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बताया था, रेडियस 7 है, हाइट जो दिया है 24 दिया है, तो अगर रेडियस 7 है, हाइट 24 है, तो स्लैंट हाइट कितना होगा? आप कहेंगे 25 होगा। 7 24 25, 7 24 25 ट्रिपलेट होता है, ये हमने कई बार डिस्कस किया है ट्रिग्नोमेट्री में भी, ठीक है, geometry में भी देखा, इसका यूसेज यहां भी होता है, ठीक है। अब इसमें आपको शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी कर्व्ड सरफेस एरिया निकालना है। कर्व्ड सरफेस एरिया का फॉर्मूला बताइए क्या है, पाई आर एल। तो पाई निकालना है तो पाई यहां खोलना है, तो पाई को पूरा खोल लेते हैं, twenty two by seven, radius आपका 7 है, स्लैंट हाइट आपका 25 है, तो 25 इंटू दो पचास होता है, पचास पच्चीस प्लस पचास, पाँच सौ पचास जो है इसका कर्व्ड सरफेस एरिया होगा। B is the correct answer. Clear, यहां तक बात समझ में आ गई। चलिए, the ratio of the radii of the radii of two cones is five is to six, volume are eight is to nine, what is the ratio of the height. तो देखिए भाई, ये लगभग अभी जो हमने सिलेंडर में क्वेश्चन देखा था लगभग वैसा ही है, बस यहां डिफरेंस ये है कि वॉल्यूम जो होता है कोण का एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच होता है। तो वॉल्यूम जो फर्स्ट कोण का होगा डिवाइडेड वॉल्यूम जो सेकंड कोण का होगा, ये पाई बाय थ्री जो है ऊपर भी रहेगा, यहाँ रेडियस पहले कोण का whole square into H one का वैल्यू आएगा, पाई बाय थ्री नीचे वाले में रहेगा, रेडियस दूसरे वाले कोण का whole square into H by two होगा, ठीक। ये पाई और थ्री तो कांस्टेंट है भाई, इसको लिखो ना लिखो बात एक ही, ये कटने वाला है। आपको दिया है दोनों शंकुओं के त्रिज्याओं का अनुपात जो है पांच अनुपात छह है, मतलब यहाँ पांच बटे छह का होल स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि त्रिज्या है तो इसके ऊपर स्क्वायर लगा हुआ है। आयतन की बात करें तो आठ बटे नौ है, तो ये आठ बटे नौ आ जाएगा, यहां मल्टीप्लाई कर लेंगे तो H one by H two आ जाएगा, करेक्ट। तो यहां से आप डायरेक्टली निकाल सकते हैं कि height one divided by height two जो है ये आठ बटे नौ आ जाएगा, छह का स्क्वायर ऊपर जाएगा तो छत्तीस, पांच का स्क्वायर नीचे आएगा तो पच्चीस।
नौ से काटोगे तो चार बार कटेगा, मतलब कितना हो गया बत्तीस, thirty two divided by twenty five, thirty two divided by twenty five, तो यही इसका अनुपात है बत्तीस अनुपात पच्चीस। क्लियर है? चलिए, from a solid cylinder cylindrical wood wooden block of height 18 centimeters and radius 7.5 centimeters, a conical cavity of same height and same radius is taken out. What is the total surface area of the remaining solid? अब यहां पर कायदे से आपको डेफिनेशन जो मैंने बताया ना टोटल सरफेस एरिया का, वो समझ में आएगा, क्योंकि मैंने आपको कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल के बारे में बताया कि आप जिस ठोस को, सॉलिड को पानी में डुबो दीजिए, पानी जहां जहां पे टच कर रहा है वो सारी चीज उसके जहां जहां टच करेगा वो सब कुछ टोटल सरफेस एरिया में काउंट होता है। तो इस सवाल में दिया क्या है, पहले तो एक सिलेंड्रिकल वुडन ब्लॉक है, तो सिलेंड्रिकल वुडन ब्लॉक इस तरीके से हम बना लेते हैं। यहां बन गया सिलेंड्रिकल वुडन ब्लॉक, जिसका हाइट है 18 सेंटीमीटर, तो यहां से यहां तक की जो हाइट है ये 18 सेंटीमीटर दी हुई। दूसरा हमें दिया हुआ है इसका रेडियस, रेडियस कितना दिया हुआ है, रेडियस दिया हुआ है 7.5, तो यहां से अगर सेंटर ले लिया जाए तो इस सेंटर से यहां तक का जो लेंथ है 7.5 दिया हुआ है। इसमें से बोला गया है इस ठोस बेलनाकार लकड़ी के टुकड़े से समान ऊंचाई और समान त्रिज्या वाले आप एक यहां पर कोनिकल कैविटी यानी शंक्वाकार जो कोटर है इसको आप निकालते हैं, ठीक है, कोनिकल कैविटी आप यहां से क्लियर करते हैं। तो देखिए यहां से अगर हम इसमें कैविटी को क्लियर करें तो कुछ इस तरीके से एक कोण जो है ये बाहर आ जाएगा, इतना हमने बाहर निकाल के फेंक दिया। तो अब आपको बताना है कि यहां अब जो बचा हुआ एरिया है इसको हम क्या करेंगे, पानी में डाल देंगे, तो जहां जहां टच करेगा वही टोटल सरफेस एरिया होता है। टोटल सरफेस एरिया निकालना है, तो मैंने कहा डेफिनेशन ये है कि पानी जहां जहां टच करे। देखिए आप जैसे पानी को नीचे डालें, मतलब पानी में डालेंगे इसको, तो नीचे वाला एरिया जो है ये पूरा का पूरा टच होगा, तो ये जो एरिया है ये पूरा का पूरा टच होगा, तो एक पाई आर स्क्वायर तो आना है। साथ में ये जो साइड वाला एरिया है ना, सिलेंडर का साइड वाला एरिया, ये पूरा टच होगा, ये होता है प्लस का टू पाई आर एच, सिलेंडर का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी कि कर्व्ड सरफेस एरिया। इसके बाद जो कोन है, इस कोण का आपका ये वाला एरिया आएगा और ये वाला एरिया होता है कोण का अगेन कर्व्ड सरफेस एरिया यानी कि पाई आर एल। तो अगर मैं इसमें से पाई आर को कॉमन निकाल दूं तो एक रेडियस यहां बच जा रहा है, यहां पर टू इंटू एच बच जा रहा है, प्लस स्लैंट हाइट एल बच जा रहा है। देखिए सारी चीजें हमारे पास है, हाइट और रेडियस, केवल स्लैंट हाइट नहीं है, ये स्लैंट हाइट निकालना जरूरी है। तो स्लैंट हाइट निकालने के लिए मैंने आपको बताया कि आपके पास है पाइथागोरस थ्योरम या पाइथागोरियन ट्रिपलेट। अगर पाइथागोरियन ट्रिपलेट लग गया तो बहुत आसान हो जाता है, क्योंकि आप देख रहे हैं यहाँ वैल्यूज थोड़े से कैलकुलेटिव है। तो पाइथागोरियन ट्रिपलेट को कैसे हम और तेजी से कैलकुलेट कर सकते हैं, ये 7.5 और 18 देखकर तो कुछ समझ में नहीं आ रहा, लेकिन अगर आप थोड़ा सा यहां पर दिमाग लगाएं तो थोड़ा आसान हो जाएगा चीज। जैसे कि सपोज करिए यहां पर जो वैल्यूज दिया ना उसका रेशियो ले लेना आप, 7.5 18, इसका रेशियो ले लीजिए। अगर मैं यहां पर 10 से मल्टीप्लाई करूं तो 75 बन जाएगा, ये 180 बन जाएगा। देखते साथ समझ में आ रहा है, 15 से कटेगा, 15 से काटने पर ये वाला वैल्यू बन जाएगा 5।
ये बन जाएगा आपका 12। अब 5 और 12 देखते साथ समझ में आ रहा है कि ये वाला साइड अगर 5 है तो ये वाला साइड 12 है, तो ये साइड 13 होगा। 5 12 13 ट्रिपलेट होता है। इसमें आप देख रहे हैं यहाँ 15 गुना हुआ तो यहाँ भी 15 गुना होगा, और 15 गुना करने का मतलब 130 में 65 जोड़ देना, यानी कि यहाँ 195 कर। और आप देख रहे हैं यहाँ दशमलव मान एक दशमलव लग जा रहा है, मतलब ये 19.5 होगा। मतलब ये जो कर्व्ड सरफेस है ना, यानी कि इसका स्लैंट हाइट जो है कितना है, 19.5 है। इस तरीके से आप ट्रिपलेट को यूज करना सीखिए। पाइथागोरियन ट्रिपलेट बहुत आसानी से आप लगा सकते हैं, इसका रेशियो ले लीजिए, रेशियो से बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाती है, ठीक है। अब देखिए यहां से इसको सॉल्व करेंगे तो ये पाई इंटू आर, पाई खोलना है क्या, पाई नहीं खोलना है। रेडियस कितना था, 7.5 था, तो रेडियस 7.5 डाल लेते हैं। ब्रैकेट के अंदर एक 7.5 है, प्लस टू एच है, टू इंटू एच मतलब 36, प्लस स्लैंट हाइट मतलब 19.5, तो ये हो जाएगा पाई इंटू 7.5 मल्टीप्लाइड बाय 7.5 को इसमें जोड़ेंगे तो 27 आएगा। 27 को अगर यहां पर 36 में जोड़ोगे तो यहां पर 63 वैल्यू आएगा। अब देखिए 75 की खास बात, 7.5 की खास बात क्या है कि आप इसको लिख सकते हैं, 7.5 था ना, क्या 7.5 को ऐसे लिखा, लिखा जा सकता है 30/4, क्योंकि भाई 3 से गुणा करना और 4 से विभाजित करना ज्यादा आसान है कंपेयर टू 7.5 से मल्टीप्लाई करना। तो 7.5 को मैं लिख लेता हूं 30/4। ये छोटे-छोटे कैलकुलेशन tricks है जो आप कैलकुलेशन के जरिए ही सीखेंगे, ये सारी चीजें डेवलप होगी। ये हो जाएगा 1890 पाई डिवाइडेड बाय 4, तो 4 से काटने पर जो वैल्यू आएगा बताइए कितना आ जाएगा, ये बन जाएगा 4 बार 16 से, फिर 29 जा रहा है तो 7 टाइम्स 28 से 10 आ रहा है तो 2, ठीक है, 0.5 पाई, तो 472.5 यानी सी जो है इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। यहां तक क्लियर है, चीजें समझ में आ रही होगी आप लोगों को। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे frustrum of a cone यानी कि छिन्नक। देखिए छिन्नक होता क्या है, सिंपल लैंग्वेज में अगर आप इसको समझना चाहते हैं, इसके फिगर को, इसके डायग्राम को, तो बाल्टी याद कर लीजिए। देखिए frustrum of a cone का मतलब क्या है कि कोण तो पूरा का पूरा भाई ऐसा था, कोण पूरा का पूरा ऐसा था। अगर मैं यहां पर एक प्लेन से इसको काट दूं तो जो नीचे वाला हिस्सा होगा ये कुछ इस तरीके से दिखेगा और जो ऊपर वाला हिस्सा है ये कुछ इस तरीके से दिखेगा, बराबर। तो ऊपर वाला हिस्सा कट के अलग हो गया, तो नीचे वाला जो हिस्सा है ये बाल्टी के जैसा दिख रहा है, बकेट के जैसा। इसी को ही क्या कहते हैं हम, frustrum of a cone कहते हैं, ठीक है। इसी को क्या कहते हैं, frustrum of a cone. इसके ऊपर क्वेश्चंस बनते हैं, तो आइए समझते हैं। तो frustrum कुछ इस तरीके से दिखता है। इस frustrum में ऊपर वाला फेस जो है ये एक सर्कल है, नीचे वाला फेस भी एक सर्कल है, बाल्टी। ऊपर वाले सर्कल का रेडियस को हमने यानी त्रिज्या को हमने स्मॉल are से लिखा हुआ है यहाँ, नीचे वाले सर्कल के रेडियस को हमने कैपिटल आर से लिखा हुआ है। ऐसे कंडीशन में इसका हाइट एच होगा और इसका पूरा जो एरिया हो जाएगा वो pi h by three into R square plus R square plus R into R होगा। देखिए नॉर्मल जब हमने कोण देखा था तो वन बाय थ्री पाई आर स्क्वायर एच था। तो आपको बस ये याद रखना है वन बाय थ्री pi h तो एज इट इज रहेगा, क्योंकि रेडियस दो दो निकल गया तो आप याद ऐसे रख सकते हैं कि आर स्क्वायर भी रहेगा, capital R square plus small R square भी रहेगा, प्लस आर इंटू आर रहेगा। देखिए ये फॉर्मूला अगर आपको याद रखना है तो एक्चुअली ये आता कैसे है, तो ये आता है भाई कोण के वॉल्यूम को माइनस करने से, यानी बड़े कोण को, जैसे कि मैंने डायग्राम बनाया था, इस पूरे डायग्राम में अगर आप इस बड़े कोण में से, ठीक है, कुछ इस तरीके से बनेगा, ये बड़े कोण में से इस छोटे कोण को आप काट दीजिए तो ऊपर वाले कोण को माइनस करने से ऐसा बनता है। तो बीच में क्या होता है कि एक वैल्यू ऐसा आता है R cube minus R cube का वैल्यू आता है, और आप जानते हैं कि A cube minus B cube का फॉर्मूला होता है R minus R into R square plus R small R square plus R into R. तो आप इस तरीके से याद रखिए कि ये capital R cube minus small R cube से बन रहा है, वॉल्यूम को माइनस करने से बन रहा है। तो एक्चुअली ये वाला आर माइनस आर कट जाता है, बचता ये वाला R square plus R square plus R into R है, जो कि A cube minus B cube के फॉर्मूले से बना है, इसलिए यहां पर ये वैल्यू आता है। इस तरीके से आप चीजों को कनेक्ट करके पढ़ेंगे तो बहुत आसानी से आपको ये चीजें याद रहेगी कि frustum का वॉल्यूम ये होता है। 2018 के SSC CGL एग्जाम के पेपर्स का अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैंने टेलीग्राम चैनल में आपके साथ शेयर किया, अगर आपने उसको सॉल्व किया होगा तो आप भरपूर मात्रा पे देखेंगे इसके ऊपर क्वेश्चंस जो है आपके पूछे गए थे, ठीक है। हर शिफ्ट में आपको एक ही क्वेश्चन देखने को मिलेगा mensuration का, और वो इसी के ऊपर फॉर्मूला के ऊपर बेस्ड है, वैल्यू अलग-अलग रहेंगे और आपको बोला गया है कि उसमें वॉल्यूम बताइए कि frustum का क्या होगा। देखिए SSC का आदत है ये कि अगर किसी शिफ्ट में कोई एक प्रश्न किसी बच्चे से नहीं बनता है, ज्यादातर नहीं बनता है, तो उस प्रश्न का वैल्यू चेंज करके नेक्स्ट शिफ्ट में जरूर देता है। ये SSC की आदत है और यही हुआ था वहां पर, और इसलिए 2018 के पेपर को आप देखेंगे प्रीवियस ईयर का SSC CGL का टायर 1 का, तो वहां पर आपको ये वाला जो सवाल है पूरे के पूरे frustum के वॉल्यूम के ऊपर, इस फॉर्मूले को बहुत लोग याद नहीं रखते हैं और इस फॉर्मूले के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है। अब देखिए यहां स्लैंट हाइट की मैं बात करूं तो स्लैंट हाइट थोड़ा सा यहां टिपिकल है, समझिएगा। इस स्लैंट हाइट को निकालने के लिए मेरे पास एक राइट एंगल ट्रायंगल होना चाहिए। अब जब यहां पर था तो राइट एंगल ट्रायंगल का हाइट यहां से मापा जाता था, लेकिन अब स्लैंट हाइट यहीं खत्म हो गया तो हाइट यहां से लेकर यहां तक होगा। यहां से एक वर्टिकल हमने ड्रॉप कर दिया, ये हाइट है जो कि frustum के हाइट के बराबर होगा। लेकिन जब बेस यहां से कैलकुलेट करोगे तो अब बेस पूरा का पूरा रेडियस नहीं रहेगा। आपको समझना होगा जब आप यहां से वर्टिकल ड्रॉप कर रहे हो तो ये रेक्टेंगल बन गया, मतलब यहां ओ सी से लेकर डी तक का लेंथ स्मॉल आर है, सी से लेकर बी तक का लेंथ कैपिटल आर है। तो इन दोनों का जो डिफरेंस है डीबी आ रहा है capital R minus small R होगा। तो यहां जब आप स्लैंट हाइट निकालोगे एल, ये हो जाएगा H square plus R minus R का होल स्क्वायर का square root, right angle triangle के जरिए। तो कर्व्ड सरफेस एरिया होता है pi R plus R into L, जिसमें आर बड़े वाले सरफेस का त्रिज्या है और स्मॉल आर छोटे वाले सरफेस का त्रिज्या है। स्लैंट हाइट कैसे निकालना है तो H square plus R minus R का होल स्क्वायर का square root right angle triangle के जरिए।
अब ये तो कर्व्ड सरफेस एरिया की बात हो गई। टोटल सरफेस एरिया निकालना आप लोग जानते हैं कि कर्व्ड सरफेस एरिया में top face plus bottom face को जोड़ लीजिए। टॉप फेस भी एक सर्कल है जिसका area pi r square, bottom face भी एक सर्कल है जिसका area pi capital R square है, तो दोनों को जोड़ देंगे तो यहाँ से टोटल सरफेस एरिया निकल के आ जाएगा। ठीक, चलिए ये तो कुछ फॉर्मूले हो गए frustum के। अब यहाँ से कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। पहला सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, find the lateral surface area of the frustum of right circular cone if the area of its base is 16 pi r square and diameter of the circular upper surface is 4 centimeter and slant height is 6 centimeter. तो कुछ इस तरीके से आपका जो है frustum बनता है, ठीक है, इस तरीके से आपका frustum बनता है, बराबर। अब ये जो एरिया है इसका एरिया होता है पाई 16 पाई आर स्क्वायर दिया हुआ है, मतलब आप समझिए किसी भी फेस का जो एरिया होता है, सर्कल का एरिया होता है, वो पाई आर स्क्वायर होता है और 16 पाई सेंटीमीटर स्क्वायर दिया ना, सेंटीमीटर स्क्वायर, तो इसको देखते साथ समझ में आता है पाई पाई कट जाएगा, रेडियस जो है वो 4 है, मतलब ये जो बॉटम फेस है इसका रेडियस 4 सेंटीमीटर, साथ में दिया डायमीटर अपर सरफेस का दो चार सेंटीमीटर है। अगर डायमीटर अपर सरफेस का 4 सेंटीमीटर होगा तो जो रेडियस होगा ये इसका आधा हो जाएगा, 2 सेंटीमीटर हो जाएगा। क्लियर है? तो अगर मैं यहाँ से इसका हाइट इस तरीके से ड्रॉप करूँ तो ये जो छोटा सा एरिया ये एक्चुअली सेंटर है, इस पॉइंट को बी मान लेते हैं, इस पॉइंट को डी मान लेते हैं, तो ये सी डी जो है ये 2 होगा और जो डी बी है ये भी 2 होगा। ठीक है, इसकी तिरछी ऊंचाई जो है वो दी हुई है आपको 6 सेंटीमीटर, तो तिरछी ऊंचाई डायरेक्टली दी हुई है 6 सेंटीमीटर, तो यहाँ ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, बहुत आसानी से आप इसका कर्व्ड सरफेस एरिया का फॉर्मूला लगा सकते हैं। CSA बराबर होता है pi capital R plus small R multiplied by L, तो पाई इंटू कैपिटल आर मतलब 4 प्लस स्मॉल आर मतलब 2, तो 6 बन जाएगा, स्लैंट हाइट भी 6 बन जाएगा, मतलब 36 पाई बन जाएगा, 36 पाई बन जाएगा। ये है इसका कर्व्ड सरफेस एरिया। तो यहाँ स्लैंट हाइट और डायरेक्टली दिया था और डायमीटर दिया हुआ था, कर्व्ड सरफेस एरिया निकालना था, तो थोड़ा सा ये आसान हो जाएगा। ठीक है, लेटरल सरफेस एरिया या कर्व्ड सरफेस एरिया बोलिए, बात एक ही है। ठीक, इस चीज को समझिएगा कि अगर यहाँ हाइट दिया रहता, ऐसे कंडीशन में आपको अगर तिरछी ऊंचाई निकालनी होती तो हाइट और ये 2 यहाँ का बेस हो जाएगा, इसमें पाइथागोरस थ्योरम लगा के आप यहाँ पर स्लैंट हाइट निकाल सकते थे, बट स्लैंट हाइट डायरेक्टली दिया है तो थोड़ा सा सिंपल हो गया सवाल। ठीक है, चलिए next question, the radii of the two circular faces of the frustum of height 21 is 3 and 2, what is the volume. ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल इसलिए है क्योंकि cgl 2018 प्रीवियस ईयर पेपर से लिया हुआ सवाल है और ये सवाल आपके उस शिफ्ट में cgl 2018 में कई बार पूछा गया था। ठीक है, तो वॉल्यूम जो होता है frustum का ये होता है पाई एच बाई थ्री R square plus R square plus R into R. इसको हमने देख लिया डिटेल में। तो यहाँ आप फॉर्मूला लगाइए, पाई तो पूरा का पूरा ओपन है तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पाई को ओपन कर लेते हैं ट्वेंटी टू बाई सेवन, एक वन बाई थ्री पहले से यहाँ बैठा हुआ है, रेडियस हाइट जो है कितना है ट्वेंटी वन है, और इसके अंदर जो है तीन और दो है, तीन का स्क्वायर होता है नौ, दो का स्क्वायर होता है चार, तीन इंटू दो होता है छह, तो तीनों का वैल्यू जो होगा सम करने पर आ जाएगा यहाँ पर उन्नीस नाइनटीन, ठीक है। थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन होता है, thirty eight plus thirty eight, आठ प्लस ग्यारह यहाँ पर आ गया चार सौ अट्ठारह, फोर हंड्रेड एटीन, ठीक है। डी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम आएंगे sphere पे। sphere का मतलब होता है गोला। सबसे बड़ा गोला जो आपको यहां दिखाई देता है डेली बेसिस पे वो होता है आपका सूर्य। तो सूरज जो है सबसे परफेक्ट एग्जाम्पल है एक sphere के लिए। अर्थ भी कहीं ना कहीं जो है एक गोले जैसा है, बट पूरी तरह से गोल नहीं है, ठीक है। तो इसमें आपको ज्योग्राफी वाले सर ने डिटेल में बताया होगा इसके बारे में। हालांकि एक परफेक्ट एग्जाम्पल की मैं बात करूं तो सूर्य जो है ये आपको एक परफेक्ट एग्जाम्पल देता है, या आप कोई बॉल को देखते हैं वो भी एक sphere है। तो गोला जो होता है इसमें अगर हम वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम होता है four by three pi R cube. इसको आप याद रख सकते हैं, four, four by three pi R cube. Clear है? तो आइए इसको समझते हैं यहां पर थोड़ा सा गोले के बारे में। तो अब हम यहां पर sphere की बात करेंगे। sphere की बात करें तो वॉल्यूम है four by three pi R cube, ठीक है। और क्योंकि ये sphere है तो इसका एक डायमीटर भी होता है, डायमीटर बराबर होता है, यानी कि व्यास जो होती है वो त्रिज्या का दुगना होती है, या आप ऐसा लिख सकते हैं त्रिज्या जो है व्यास की आधी होती है। तो आप या तो वॉल्यूम निकालना चाहते हैं तो four by three pi R cube से निकालेंगे, या डायमीटर के टर्म्स में four by three pi D by two का होल क्यूब हो जाएगा। कर्व्ड सरफेस एरिया की बात करें तो फोर पाई आर स्क्वायर होता है। तो अगर इसके कर्व्ड सरफेस एरिया की बात करें तो ये पूरा का पूरा गोला जो है हर तरह से गोल है, इसका कोई टॉप फेस या बॉटम फेस नहीं होता। जहां से भी आप sphere को देखें गोल ही दिखेगा, sphere ही दिखेगा। तो इसीलिए इसका curved surface area four pi R square है, साथ ही साथ टोटल सरफेस एरिया भी फोर पाई आर स्क्वायर है, क्योंकि इसका ना कोई टॉप फेस है ना कोई बॉटम फेस है, हर तरफ से एक गोल है, कर्व्ड है। इसलिए top face plus bottom face का जो टोटल एरिया है वो जीरो ही होता है। तो जो कर्व्ड सरफेस एरिया है वही आपका टोटल सरफेस एरिया भी होगा फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक। चलिए कुछ सवाल देख लेते हैं, इसमें समझते हैं चीजों को। पहला प्रश्न दिया हुआ है volume of the sphere is 4851, what is its surface area. देखिए जब भी सवाल में सरफेस एरिया बोल देता है, आपको ये नहीं दिया कि कर्व्ड सरफेस एरिया या टोटल सरफेस एरिया है, ऐसे कंडीशन में हम हमेशा टोटल सरफेस एरिया निकालते हैं। तो वॉल्यूम ऑफ द sphere होता है four by three pi R cube, इसका वैल्यू दिया फोर एट फाइव वन, ठीक। तो पाई को ओपन कर लेते हैं, ट्वेंटी टू बाई सेवन लिख लेते हैं यहाँ।
अगर मैं इसको 11 से काटूं तो ये 2 बन जाएगा, 11 से काटने पर 4 आ रहा है, 45 आया, फिर से 4 आ रहा है, 1 आया तो 41 आया। मतलब देखिए आर cube जो है ये क्या है, ये 21 इंटू 21 है, ये भी 21 है, मतलब 21 का cube आ जाएगा इस तरफ, और 8 है तो 8 होता है भाई 2 का cube जब आप इसको यहां नीचे भेजेंगे। तो रेडियस क्या हुआ, रेडियस हो गया भाई इक्कीस बटे दो, इक्कीस बटे दो हो जाएगा। मतलब देखिए अब आपको वैल्यू क्या निकालना है, आपको निकालना है total surface area. Total surface हो-, area होता है 4 पाई आर स्क्वायर, होता है कि नहीं होता। अब फिर से थोड़ा सा आप कैलकुलेशन को कैसे तेज कर सकते हैं इसके बारे में मैं डिस्कशन कर लेता हूं। ये पाई आर स्क्वायर है और पाई आर स्क्वायर को मैंने आपको बताया है, ये पाई आर स्क्वायर बराबर होता है four into one fifty four into K square. तो जहां जहां आपको ये दिखता है इसको यूज करना सीखिए, ये आपके कैलकुलेशन में लाने की कोशिश करिए, ठीक है। और इसको देखते साथ समझ में आता है, साथ में आपने 3/2 को मल्टीप्लाई किया, मतलब के का काम कौन कर रहा है, तो ये आपके के का काम कर रहा है जो कि है थ्री बाई टू, बराबर। तो अगर ये थ्री बाई टू है, थ्री बाई टू का स्क्वायर करोगे तो यहां पर आ जाएगा नाइन बाई फोर, चार और चार कट गया छत्तीस, पैंतालीस प्लस तीन करोगे अड़तालीस, नौ प्लस चार करोगे तो तेरह, one three eight six is the correct answer. One three eight six मतलब D is the correct answer for this question. Clear? चलिए, a metallic solid spherical ball of radius 3 centimeter is melted and recast into 3 spherical balls. The radii of the two of these are 2 centimeter and 1.5 centimeter. What is the surface area of the third ball? देखिए, जब भी आप किसी भी ठोस गोलाकार गेंद को पिघलाकर फिर 3 गोलाकार गेंदों में बदलेंगे, कभी भी पिघलाकर यानी कि मेल्ट करके हम किसी शेप को चेंज करते हैं तो स्टार्टिंग में जो वॉल्यूम है और बाद में जो वॉल्यूम होता है दोनों के दोनों वॉल्यूम सेम होता है। ये मैंने आपको पहले भी बताया इसी वीडियो में। तो आप क्या करेंगे, वॉल्यूम को बराबर कर देंगे, और वॉल्यूम को बराबर करने के लिए आपको समझना होगा four by three pi R cube जो है ये वॉल्यूम होता है। मतलब देखिए फोर बाय थ्री पाई तो चेंज होगा ही नहीं, तो पहले आप ये समझिए कि four by three pi change नहीं हो रहा, वो एज इट इज रहेगा। तो डायरेक्टली आप क्या कर सकते हैं कि रेडियस के cube को आप इक्वेट कर सकते हैं। पहले 3 cube था, मतलब पहले इनिशियल वॉल्यूम जो था वो 3 cube के बराबर होगा। बाद में ऐसे आपने 3 गोलाकार बना दिए, तो पहले वाले गोले का रेडियस जो है 2 सेंटीमीटर है, ठीक है। इसका जो त्रिज्या है, ये त्रिज्या होगी, यहां पर टाइपिंग एरर है, त्रिज्या जो है वो 2 सेंटीमीटर है, तो इसका 2 सेंटीमीटर का cube करेंगे यहां, प्लस दूसरा वाला 1.5 है, 1.5 का मतलब होता है 3/2 का होल cube, प्लस तीसरा वाला आ जाएगा आर cube, ठीक है। चलिए, सत्ताईस माइनस का आठ माइनस का यह बन जाएगा सत्ताईस बटे आठ, ठीक है, इज इक्वल टू आर का cube आ रहा है। मतलब देखिए कितना आ रहा है वैल्यू ओवरऑल। अगर मैं इन दोनों को माइनस कर दूं, पहले माइनस कर देते इन दोनों को तो बन जाएगा उन्नीस, ठीक। आठ का अगर एलसीएम ले तो बहत्तर प्लस आठ यानी कि कितना हो गया बहत्तर प्लस अस्सी, बहत्तर प्लस अस्सी मतलब वन फिफ्टी टू। इसमें से अगर सत्ताईस को माइनस कर दें तो बन जाएगा एक सौ पच्चीस बटे आठ। एक सौ पच्चीस बटे आठ समझ में आता है कि ये पांच का cube है और दो का cube है और ये रेडियस के cube के बराबर है। तो रेडियस कुछ और नहीं है, रेडियस है भाई फाइव बाय टू। तो तीसरा जो गोला निकल के आया इसका रेडियस हमने निकाल लिया ढाई सेंटीमीटर यानी पांच बटे दो। What is the surface area of the third ball? तीसरे बॉल का आपको सरफेस एरिया निकालना है। सरफेस एरिया क्या होता है? फोर पाई आर स्क्वायर होता है। तो four into pi multiplied by पच्चीस बटे चार आएगा। तो ये चार ये चार से कट गया, मतलब कितना हो गया ट्वेंटी फाइव पाई आ जाएगा। ट्वेंटी फाइव पाई मतलब डी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? चलिए चलिए अब हम आते हैं hemisphere पे यानी अर्ध गोले पे। देखिए sphere के बारे में हमने डिस्कस किया जो कि पूरा का पूरा एक बॉल जैसा होता है। इसको यदि आप बीच से काट दें तो जो दो हिस्से निकल के आते हैं ये आधे आधे गोले होते हैं। बीच से काटने पर होता क्या है कि ये अलग हो जाएगा इस तरीके से और यहां पर ये भी अलग हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है। तो यहां पर वॉल्यूम तो पूरा का पूरा आधा हो जाएगा क्योंकि इसका वॉल्यूम क्या था four by three pi r cube था। तो इसके वॉल्यूम की बात करें तो इसका volume two by three pi r cube होगा, इसका आधा, और आधा इसका होगा two by three pi r cube. मतलब अर्ध गोले का वॉल्यूम तो इसका आधा होता है। लेकिन कर्व्ड सरफेस एरिया की बात करें तो कर्व्ड सरफेस एरिया तो केवल बाहर वाला एरिया होता है जो कि इसका total four pi r square था, ठीक है, और इसका भी टू पाई, इसका टू पाई आर स्क्वायर हो जाएगा और इसका भी टू पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। लेकिन जब टोटल सरफेस एरिया की बात हो रही है तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, मैंने आपको पहले भी बताया कि जब भी आप किसी ठोस फिगर में कट लगाते हैं तो, तो सरफेस एरिया हमेशा बढ़ती है। आपने जैसे ही ऐसा एक कट लगाया तो एक नया सरफेस ऊपर और एक नया सरफेस नीचे निकल के आ गया, दोनों के दोनों सर्कल्स हैं। ये दोनों सर्कल की यदि मैं बात करूं तो यहां पर भी एक सर्कल जो है, ये भी एक सर्कल जो इसका एरिया होता है पाई आर स्क्वायर होता है, इसका एरिया भी पाई आर स्क्वायर होता है, दोनों का एरिया क्या है पाई आर स्क्वायर है, इसका भी पाई आर स्क्वायर, इसका भी पाई आर स्क्वायर. तो जब टोटल सरफेस एरिया निकालना होगा इसका टोटल सरफेस एरिया, तो ये होता है कर्व्ड सरफेस एरिया जो कि है two pi r square plus top area plus bottom area. Top area कुछ नहीं है लेकिन बॉटम एरिया जो है प्लस का पाई आर स्क्वायर जुड़ जाएगा, मतलब थ्री पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। शॉर्ट ट्रिक मैं आपको समझा देता हूं कि जब भी आप एक कट लगाते हैं तो समझिएगा कि टोटल एरिया जो दोनों सॉलिड निकले यहां और यहां मिलाकर टू पाई आर स्क्वायर निकला, ऊपर वाले का पाई आर स्क्वायर नीचे वाले का पाई आर स्क्वायर. तो ओवरऑल हमारा जो सरफेस एरिया था वो था फोर पाई आर स्क्वायर. एक कट लगाने पर जो टोटल सरफेस एरिया हो जाता है वो सिक्स पाई आर स्क्वायर हो जाता है। मतलब इस फोर पाई आर स्क्वायर में प्लस का टू पाई आर स्क्वायर जोड़ दिया, ऊपर का पाई आर स्क्वायर नीचे का पाई आर स्क्वायर.
और जब इंडिविजुअल यहां पर आपको सरफेस एरिया निकालना है, टोटल सरफेस एरिया, तो यहां आप पीसेस कितने देखिए, एक पीस ये है, एक पीस ये है, दो पीसेस है, तो आप क्या करेंगे, इसका आधा कर देंगे तो थ्री पाई आर स्क्वायर आएगा, और ये थ्री पाई आर स्क्वायर एक आधे गोले का टोटल सरफेस एरिया होता है। क्लियर? तो इसी के तहत समझते हैं यहां पर कुछ फॉर्मूलेस, जैसे ये फॉर्मूला जो दिया हुआ है आपको two pi two by three pi r cube इसका वॉल्यूम होता है, ये मैंने बता दिया आपको, अर्धगोला आपने काट दिया, आधा कर दिया। Curved surface area two pi r square होता है, टोटल सरफेस एरिया जो है थ्री पाई आर स्क्वायर होता है, क्योंकि जैसे आप कट लगाएंगे तो ये फोर पाई आर स्क्वायर से plus two pi r square हो जाएगा, सिक्स पाई आर स्क्वायर बन जाएगा इसका टोटल एरिया दोनों का कंबाइंड। और क्योंकि दो पीस है, इसका आधा करने पर ऊपर वाले का surface area pi r square, नीचे वाले का पाई आर स्क्वायर. सपोज करिए कि इसमें आपने एक और कट लगाया ऐसा, जैसे ही आप कट लगाएंगे तो चार भाग हो जाएंगे, एक दो तीन चार, और पहले ही six pi r square total surface area था, इसमें एक और कट लगाने पर two pi r square add on हो जाएगा। एड ऑन करने का मतलब अब टोटल सरफेस एरिया चारों का मिलाकर जो है वो है आठ पाई आर स्क्वायर, और क्योंकि चार पीसेस है, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, चार पीसेस है, चारों पीसेस का आधा मतलब एक चौथाई कर देंगे तो हर एक पीस में इसका भी two pi r square curve surface यानी टोटल सरफेस एरिया होगा, इसका भी टू पाई आर स्क्वायर, इसका भी टू पाई आर स्क्वायर, इसका भी टू पाई आर स्क्वायर, सबका जो एरिया है वो टू पाई आर स्क्वायर बन जाएगा। ठीक, इसमें अगर हमने एक और कट लगाया, सपोज करिए बोर्ड के पैरेलल हमने एक कट ऐसा लगाया तो आठ पीसेस हो जाएंगे। इन चारों पीसेस का कंबाइंड जो टोटल सरफेस एरिया था वो था आठ पाई आर स्क्वायर, इसमें टू पाई आर स्क्वायर जोड़ेंगे तो दस पाई आर स्क्वायर इसका टोटल सरफेस एरिया हो जाएगा, जिसमें आठ पीसेस है, आठ से इसको विभाजित करेंगे तो पांच बटे चार पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, एक एक सरफेस, एक एक का surface area, total surface area. दस डिवाइडेड बाय आठ करिए, five by four pi r square हो जाएगा, जब आप यहां पर आठ पीसेस बना देते हैं एक ही sphere का। तो समझ में आ रहा है कैसे हम एक एक sphere के टोटल सरफेस एरिया को निकाल सकते हैं जब आप इसको कट करते चले जाएंगे तब। ठीक है, तो इसी के तहत कुछ फॉर्मूलेज अब इसके बेस पे हम कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। A solid sphere and a solid hemisphere is having total surface, same total surface area, then what is the ratio of the volume? तो देखिए यहां पर एक सॉलिड hemisphere है, इसका रेडियस मैं मान लेता हूं कैपिटल आर, और एक hemisphere है, इसका रेडियस मैं मान लेता हूं स्मॉल आर. बोला गया दोनों का टोटल सरफेस एरिया सेम है, तो इसका टोटल सरफेस एरिया होता है फोर पाई आर स्क्वायर और इसका जो टोटल सरफेस एरिया होता है ये होता है थ्री पाई आर स्क्वायर. दिया गया क्या सवाल में कि दोनों इक्वल है, दोनों का टोटल सरफेस एरिया इक्वल है, तो रेशियो ऑफ वॉल्यूम निकालना है। तो भाई पहले तो पाई और पाई कट जाएगा, आर बाय आर जो है इसका वैल्यू आ रहा है तीन बटे चार, मतलब स्क्वायर है ये, तो अगर आर रेशियो आर निकालना है तो इसका स्क्वायर रूट हो जाएगा, इसका स्क्वायर रूट मतलब रूट थ्री बटे दो, ये इसका स्क्वायर रूट हो जाएगा। अब सवाल में क्या है, इसके आयतनों का अनुपात निकालना है, तो ध्यान दीजिएगा कि इसका जो आयतन है ये हो जाएगा फोर बाय थ्री pi r cube, अनुपात इसका जो आयतन है ये बन जाएगा two by three pi small r cube. यहां से आपको समझना होगा पाई और पाई तो कट ही गया, तीन तीन कट गया, तो इस दो से काटोगे तो यहां टू आएगा, two r cube, r cube के जगह पे मैं रूट थ्री का क्यूब डाल सकता हूं, तो रूट थ्री का क्यूब आ जाएगा। अनुपात इस टू के जगह पे दो का क्यूब डाल सकते हैं, तो एक दो जो है इसको काटेगा तो चार बन जाएगा, और ये रूट थ्री का क्यूब है, रूट थ्री का क्यूब मतलब थ्री रूट थ्री अनुपात चार इसका सही उत्तर हो जाएगा। थ्री रूट थ्री अनुपात चार सही उत्तर होगा, ए जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर। चलिए एक आखिरी सवाल देखते हैं जो कि आपके हॉलो स्फेरिकल वेसल के ऊपर होगा, जिसका टोटल सरफेस एरिया आपको निकालना है। ठीक है, internal external radii of hollow hemispherical vessel is six and seven centimetres respectively, what is the total surface area of the vessel. देखिए जब भी आप एक हॉलो hemisphere देख रहे हैं तो हॉलो hemisphere कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। ठीक है, इसका इंटरनल रेडियस दिया हुआ है छह और एक्सटर्नल रेडियस जो दिया हुआ है यहां से लेकर यहां तक ये दिया हुआ है सात। तो इसका टोटल सरफेस एरिया का जो फॉर्मूला होता है, टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला हो जाएगा three pi r square minus pi, चलिए प्लस पाई आर स्क्वायर, जिसमें आर जो है कैपिटल आर जो है बड़े वाले सरफेस का एरिया रेडियस है, मतलब कि सेवन, स्मॉल आर जो है अंदर वाले सरफेस का रेडियस है जो कि है छह। इस फॉर्मूले के तहत फटाफट आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। कैसे आया उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन मैं कर लेता हूं। तो हेमिस्फेरिकल shell की हम बात करें तो ये तो पहले बात है कि hemisphere जो था, hemisphere जो था बाहर वाला रेडियस आर है, अंदर वाला रेडियस स्मॉल आर है। तो बाहर वाले का वॉल्यूम माइनस अंदर वाले का वॉल्यूम करोगे two by three pi capital R cube minus small r cube, तो इसका वॉल्यूम आ जाएगा। कर्व्ड सरफेस एरिया की बात करें तो देखिए कर्व्ड सरफेस एरिया जो है ये वाला एरिया है और ये वाला एरिया, ये वाला एरिया दोनों का दोनों two pi r square, two pi r square होता है, तो दोनों को ऐड करोगे तो two pi r square plus r square होगा। लेकिन एक चीज आपको ध्यान रखना है, जब टोटल सरफेस एरिया डिस्कस होता है तो curved surface area plus top face plus bottom face होता है। इसका बॉटम फेस तो नहीं है लेकिन टॉप फेस है। अगर आप ऊपर से देखेंगे तो इस तरीके का सर्कल दिखाई देगा जिसमें बीच का तो एरिया नहीं है लेकिन ये साइड वाला जो पट्टी है इसका एरिया एन्युलर एरिया, जिसके ऊपर मैंने सवाल भी लिया था। एनुलर एरिया का मतलब होता है pi capital R square minus small r square, एक रिंग जैसा बन रहा है। तो इसमें two pi r square plus two pi r square में pi capital R square minus pi r square करेंगे तो बन जाएगा थ्री पाई आर स्क्वायर, जो कि बड़े रेडियस का वैल्यू रहेगा उसके साथ तीन रहेगा, लेकिन छोटे वाले रेडियस में एक पाई आर स्क्वायर माइनस हो जाता है तो ये पाई स्क्वायर रहता है। ठीक, तो ये इसका टोटल सरफेस एरिया होता है। इसका बढ़िया से आप नोट बनाइएगा। साथ में कभी-कभी सवाल आता है कि आप इसमें लिक्विड फिल कर रहे हैं, जब आप लिक्विड फिल करते हैं तो ध्यान रखिएगा लिक्विड जो है अंदर वाले एरिया में यानी अंदर वाले जगह पे फिल होता है। ऐसे वाले कंडीशन में रेडियस जो लगेगा वो अंदर वाले का रेडियस लगेगा इस shell का, ना कि बाहर वाले का रेडियस, क्योंकि पानी यहां तक थोड़ी फिल हो रहा है। पानी तो भाई इस बाउल में अगर ये कटोरी है तो इस कटोरी के इस एरिया में पानी फिल होता है तो इस लिक्विड का वॉल्यूम जो होगा two by three pi r cube होगा, जिसमें स्मॉल आर लगेगा और स्मॉल आर अंदर वाले sphere का रेडियस होगा। ठीक है, चलिए अब इसका वॉल्यूम का मतलब कि टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला मैंने पहले भी आपको बताया, ये होता है pi into three R square plus R square, ठीक है। तो पाई बाहर रहेगा, थ्री आर स्क्वायर मतलब फोर्टी नाइन क्योंकि बाहर वाला रेडियस सेवन है, प्लस अंदर वाला जो है वो छह है तो छत्तीस बन जाएगा ये। तो ये बन गया आपका वन फोर्टी सेवन प्लस छत्तीस, तीस जोड़ने पर वन सेवेंटी सेवन प्लस छह जोड़ोगे तो वन एटी थ्री पाई आएगा। One eighty three pi is the correct answer. तो ए है इस सवाल का सही उत्तर, ठीक है। चलिए अब मैं यहाँ पर इस वीडियो को रोकता हूँ। आशा करता हूँ कि ये जो मेंसुरेशन के दो वीडियोस में हमने सारे डिस्कशन किए टॉपिक्स, वो आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। और मेरी उम्मीद यही है कि इससे बाहर जो है आपका प्रश्न प्रीलिम्स में नहीं आएगा। हाँ, मेंस के पर्सपेक्टिव से जो हमने पढ़ा है ये कम है, और मेंस में आपका जो है लगभग 14% क्वेश्चन SSC CGL मेंस का मेंसुरेशन का आता है। सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा वेटेज रखने वाला कोई टॉपिक है अगर मेंस के पर्सपेक्टिव से मेंसुरेशन है। लेकिन प्रीलिम्स की हम बात करें तो एक ही सवाल आता है 25 में, और इतना सफिशिएंट है जितना हमने किया। बाकी कुछ सवाल और प्रैक्टिस सेशन में मैं आपको करवा दूंगा। अब एकमात्र टॉपिक जो बचा हुआ है आपके इस पूरे वीडियो सीरीज में, ठीक है, SSC CGL CHSL के वीडियो सीरीज में, वो है आपका डेटा इंटरप्रिटेशन। तो डेटा इंटरप्रिटेशन को हम कंप्लीट करेंगे आने वाले वीडियोस में। थैंक यू सो मच, इस वीडियो में इतना ही।